हेलो my dear students, देखिए बेटा आज मैं आप लोगों के लिए एक नया चैप्टर लेके आया हूं जिसका नाम है redox reaction. Redox reaction एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपको ट्वेल्थ क्लास में दो चैप्टर में यूज करना पड़ेगा। सबसे पहला चैप्टर है आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और दूसरा चैप्टर है आपका D and F block elements twelfth class के अंदर। दो चैप्टर्स में रिलेट करेगा बेटा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chemistry class 11 redox reaction. आज बस इसका इंट्रो पार्ट होगा, ठीक है। इंट्रो पार्ट में आपको समझा दूंगा कि रेडॉक्स होती क्या है और क्या क्या इसके अंदर आपको आप लोगों को पढ़ना है। चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बेसिक चीज देख लेते हैं भाई, redox reaction होती क्या है। redox reaction होती क्या है? तो रेडॉक्स में जो एक वर्ड है बेटा, ब्लैक वाला यूज करते हैं, एक है रेड, दूसरा है ऑक्स। रेड मतलब होता है रिडक्शन। रेड मतलब क्या होता है बेटा? Reduction. And ox for oxidation. एक ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर, एक ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर रिडक्शन और ऑक्सीडेशन एक साथ होता है, उसी को हम बोलते हैं redox reaction. और रिडक्शन और ऑक्सीडेशन की आप लोगों ने दो दो डेफिनेशन टेंथ क्लास में पढ़ी हुई है, ठीक है। लेकिन यहां पे तीसरी डेफिनेशन भी इंपॉर्टेंटली यूज होगी और वही यूज होगी अब, क्योंकि आपको जो gain of oxygen is oxidation, loss of H is oxidation, gain of H is reduction, loss of H is, ठीक है, तो लॉस ऑफ ओ is, हाँ, तो वो वाली स्टेटमेंट सब आपको एक काम की नहीं है, बस आपने समझ लिया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप रेडॉक्स जो टर्म है वो दो वर्ड से पढ़ा है, एक है रिडक्शन, एक ऑक्सीडेशन। पहले रेडॉक्स टर्म की बेसिक डेफिनेशन पढ़ते हैं। तो रेडॉक्स जैसा आपको बताया जिसके अंदर रिडक्शन ऑक्सीडेशन एक साथ होता है, ठीक है ना। ध्यान से सुनिएगा बेटा, ये तीन इसकी स्टेटमेंट्स है बेटा। स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट वन ये है, ठीक है बेटा, ये आपकी स्टेटमेंट टू है, ये आपकी स्टेटमेंट थ्री है बेटा, ठीक है। तो सबसे पहले statement, those reactions in which oxidation and reduction takes place simultaneously called redox reaction. एक ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर रिडक्शन और ऑक्सीडेशन एक साथ होता है उसे बोलते हैं redox reaction. क्लियर? अच्छा, रिडक्शन ऑक्सीडेशन की बेसिक डेफिनेशन इस पेज के बाद वाले में पढ़ेंगे, ठीक है ना, ध्यान सुनिएगा। दूसरा और क्या बोल सकते हैं, those reaction in which transfer of electron from one chemical substance to another chemical substance, ठीक है, उसको बोलते हैं क्या? आप एक याद रखिएगा, <clears throat> जैसे मैं यहां पे लिख ही देता हूं ऑक्सीडेशन की, ध्यान से देखिएगा बेटा, ऑक्सीडेशन की तीन स्टेटमेंट्स और रिडक्शन की यहां पे तीन स्टेटमेंट, पहला वो नेक्स्ट पेज पे आपको लिखा ही मिलेगा। सबसे पहली स्टेटमेंट कि भाई ये क्या करता है, gain of O, gain of O oxygen. दूसरा क्या कर सकता है, लॉस ऑफ एच, हाँ या ना बेटा, ठीक है। तीसरा क्या करेगा, ऑक्सीडेशन आपका होता है जहां पे इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, लॉस होता है। जहां पे इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन को लूज करता है वो अपने आप का ऑक्सीडेशन करता है। क्या करता है, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन भी, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन भी क्या होती है रिएक्शन बेटा, याद रखिएगा, जहां पे इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है। क्लियर। फिर इसकी दूसरी डेफिनेशन चेंज कर दीजिए बस, गेन आ गेन ऑफ एच, शाबाश बेटा, लॉस ऑफ ऑक्सीजन, शाबाश, गेन ऑफ, जहां पे इलेक्ट्रॉन का गेन हो वो भी जगह क्या होती है, रिडक्शन की होती है। क्लियर। तो पहली स्टेटमेंट क्या है, those reaction in which oxidation and reduction takes place simultaneously called redox reaction. दूसरी स्टेटमेंट इसकी है, those reaction in which in which transfer of electron from one chemical substance to, अब भाई एक इलेक्ट्रॉन देगा तो दूसरा क्या करेगा, लेगा, जो देगा वो ऑक्सीडेशन पे है, जो लेगा वो रिडक्शन पे है, क्योंकि जो देगा वो लॉस करेगा और जो लेगा वो गेन करेगा। क्लियर बेटा, ओके। फिर थर्ड स्टेटमेंट है, those reaction in which increase of weight of one substance and decrease of weight of another substance in a chemical reaction या फिर टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली, उसे क्या बोलते हैं, रेडॉक्स। जैसे कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी एलिमेंट अगर इलेक्ट्रॉन लेगा, इलेक्ट्रॉन का तो मास होता है ना वन पॉइंट और nine point one into ten की power minus nine thirty one K G, तो भाई कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी एलिमेंट अगर इलेक्ट्रॉन लेगा तो ऑब्वियसली उसका मास बढ़ेगा, कोई इलेक्ट्रॉन देगा तो मास घटेगा उसका। क्लियर है। तो उसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन का मास अगर देखना है तो ये होता है nine point one into ten की power minus thirty one K G. ये आप लोगों ने चैप्टर टू के अंदर पक्का पढ़ा होगा बेटा। क्लियर है, ओके। तो ये स्टेटमेंट तो याद रखिएगा हमेशा, ठीक है ना। और ये तीन, इसकी तीन स्टेटमेंट, इसकी तीन स्टेटमेंट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब यही तीन स्टेटमेंट आपको यहां पे दिखेंगे, देखिए जो मैंने लिखवाई है, ठीक है, लेकिन आपको एग्जाम्पल के साथ बताया जाएगा। आप यहां पे एग्जाम्पल के साथ देखिए बेटा, <clears throat> देखिए सबसे पहला gain of oxygen, C plus O two give C O two, तो ऑक्सी कार्बन पे यहां पे ऑक्सीजन नहीं था, लेकिन अब प्रोडक्ट में तो है, तो कार्बन ने ले लिया तो ऑक्सीडेशन हो गया। अब लॉस ऑफ एच, ठीक है, तो यहां पे लेते हैं एच टू ओ, इसको मैंने क्या करा, हीट करा, तो ये H two plus O two के अंदर टूट गया। अभी बैलेंस रिएक्शन नहीं पड़ रहा, बैलेंस तो हम कर लेंगे आराम से, कोई परेशानी नहीं। चलिए बैलेंस भी कर देते हैं, कोई परेशानी नहीं, ठीक है। तो यहां पे अभी देखिए ओ के साथ एस थे, ओ के साथ एस थे, लेकिन अब ओ के साथ एच नहीं है, ठीक है, तो H के रेस्पेक्ट में यहां पे क्या हुआ, लॉस ऑफ हाइड्रोजन है, तो यहां पे ये भी क्या है, ऑक्सीडेशन है। अब तीसरी केस में अच्छा बैलेंस करना है तो बैलेंस कर देते लोग, ये दो हो गया, ये दो हो गया, ठीक है, बैलेंस ऊपर वाली भी नीचे वाली भी, ठीक है। थर्ड केस में आपको पता है कि भाई आ, कौन से आ, ऐसे एलिमेंट है जो इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं, मेटल। मेटल की प्रॉपर्टी होती है जो इलेक्ट्रॉन को लूज करे वो मेटल होता है, जो इलेक्ट्रॉन गेन करे वो नॉन मेटल होता है। तो किसी मेटल को पकड़ लेते हैं, चलिए सपोज कर लेते हैं सोडियम है, सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया, और सोडियम एक ही इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है क्योंकि सोडियम के आउटरमोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। टू कॉमा एट कॉमा वन की कॉन्फ़िगरेशन होती है इसकी, क्लियर बेटा, टू कॉमा एट कॉमा वन की कॉन्फ़िगरेशन है, कॉमा ये, तो यहां पे हो गया ये, और ये इलेक्ट्रॉन निकल गया, क्लियर है बेटा, ओके। अब यहां पे आप लोग खुद मुझे इसके एग्जाम्पल्स बताइएगा बेटा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल बता देता हूं मैं, लास्ट वाले का जो इंपॉर्टेंट है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये Cl है, एक इलेक्ट्रॉन लेगा और ये बन जाएगा Cl negative, मतलब Cl ने एक इलेक्ट्रॉन लेके ये बन गया, मतलब यहां पे क्या हो रहा है, gain of electron is reduction, क्या है बेटा, रिडक्शन। और इसका और इसका एग्जांपल आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा बेटा, क्लियर बेटा, ओके, आप भी बताइएगा बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, देखिए ध्यान से। <clears throat> अब यहां पे कुछ टर्म्स हैं जो इस चैप्टर को ना आपको दिमाग में चीजें खोलेंगी कि कंफ्यूजन भी क्रिएट नहीं होगी, ठीक है। जनरली इसके अंदर ना दो चार दो वर्ड यूज होते हैं, एक होता है आपका ऑक्सीडेशन नंबर जिसको हम ON बोलेंगे, एक होता है ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है, जिसको OS बोलेंगे। ध्यान सुनिएगा बेटा, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर होता है <clears throat> the number of electron lost और gain by an by an atom in the formation of compound called oxidation number. एक किसी भी कंपाउंड के फॉर्मेशन के समय, कंपाउंड जब बनता है उस टाइम पे एक एलिमेंट एक आ, कम, एक एलिमेंट इलेक्ट्रॉन देता है तो दूसरा क्या करता है, लेता है, तभी तो उनके बीच में एक रिलेशन बनता है, तभी तो क्या बनता है, कंपाउंड, ठीक है। जैसे मैं आपको दस रुपए दूंगा, ठीक है, तो मैं दूंगा आप लोगे, तो भाई हम दोनों के बीच में एक रिलेशन बन जाएगा कि मैंने आपको दे रखा है उधार, ठीक है, तो वही है यहाँ पे वो बॉन्ड, क्लियर है, ओके बेटा। तो उस कंपाउंड को हम किस तरीके से देखते हैं, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। क्या बोला गया, ध्यान सुनिए, the number of electron lost और गेन, एक लॉस करेगा तो दूसरा ऑब्वियसली क्या करेगा, गेन, क्योंकि जो लॉस करेगा वहां पे ऑक्सीडेशन होगा, जहां पे गेन होगा वो रिडक्शन होगा, ठीक है, okay. By an atom in the formation of a compound called oxidation number, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। एक एग्जांपल है, सपोज हमारे पास FeCl3, क्या है बेटा, FeCl3। FeCl3 को अगर मैं आयनाइज करूं तो Fe पे प्लस थ्री हो जाएगा चार्ज और ये हो जाएगा Cl, हाँ थ्री Cl negative, clear है। अच्छा Fe, Fe क्या है भाई, मेटल है, मेटल क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं, तो Fe किस चार्ज पे है? Fe यहां पे प्लस थ्री है ना, मतलब इनिशियली Fe क्या होगा? Fe। जब उसने तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए तो क्या बचा? Fe plus three, मतलब यहां पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये यहां पे क्या है बेटा? ऑक्सीडेशन। क्या है? ऑक्सीडेशन, ठीक है। अब भाई Cl, Cl क्या करेगा? अब ये देखो तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो इसके तीन इलेक्ट्रॉन कौन लेगा? Cl। Fe तीन लूज कर रहा है तो तीन इलेक्ट्रॉन लेगा कौन? Cl। तो तीन Cl है, उसने तीन इलेक्ट्रॉन गेन किए और ये क्या बन गया? C, three Cl negative. तो यहाँ गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो ये हो गया आपका रिडक्शन बेटा, ठीक है, क्लियर है बेटा। <clears throat> अब दूसरा है आपका, ध्यान सुनिएगा, अब आपका है ऑक्सीडेशन स्टेट। ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है? Oxidation number present on per atom. एक कंपाउंड में हर एटम पे, हर अलग इंडिविजुअल एटम पे, एक कंपाउंड में हर इंडिविजुअल एटम पे जो चार्ज या ऑक्सीडेशन नंबर होगा उसे बोलते हैं हम क्या? Oxidation state. Clear है? जैसे सपोज एग्जांपल के तौर पे, सपोज है मेरे पास के एम एन ओ फोर, ठीक है, <clears throat> के एम एन ओ फोर आपका ऐसे होता है, के एम एन ओ फोर फॉर्मूला वहां है आपके पास, ठीक है। पोटेशियम पे क्या चार्ज होगा भाई? पोटेशियम अगर किसी के साथ अटैच है तो पोटेशियम पे प्लस वन होगा, क्योंकि पोटेशियम हमेशा एक इलेक्ट्रॉन लूज करके किसी के साथ बॉन्ड बनाता है। पोटेशियम टू एट एट वन की कॉन्फ़िगरेशन होती है उसके पास, क्लियर है। तो पोटेशियम पे क्या हो गया? वन, ठीक है। एम एन ओ, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पे क्या होता है? ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना है? आठ होता है। टू कॉमा सिक्स की कॉन्फ़िगरेशन है। अब वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो कितने हो जाएंगे? छह से दस, आठ हो जाएंगे। आठ होने का मतलब उसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट भर गया, ठीक है। तो मतलब ऑक्सीजन हमेशा मोस्ट ऑफ द केसेस में, ठीक है, क्योंकि ये नॉर्मल ऑक्साइड है। अभी अभी हम इसके अंदर ऑक्सीडेशन नंबर स्टेट पढ़ेंगे ना, नंबर निकालना, तो उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि ऑक्सीजन एक नॉर्मल ऑक्साइड में पाया जाता है जिससे माइनस टू चार्ज होता है। एक होता है पैरोक्साइड जिसमें माइनस वन होता है। एक होता है आपका सुपर ऑक्साइड जिसमें ऑक्सीजन पे माइनस आधा चार्ज होता है, माइनस हाफ चार्ज होता है, क्लियर, ओके। एक और होता है सब ऑक्साइड जो कि आपका पैराडॉक्स मेथड से निकाला जाता है, जो कि आप इसी चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे बेटा, क्लियर। चलिए ओके, तो इसके अंदर ओ पे क्या है माइनस टू, के पे क्या है प्लस वन। मेरे को निकालना किसका है? एमएन का। तो एमएन का मैं निकालता हूं यहां से, ठीक है। एक वो यूज करूंगा इक्वेशन बना के। के पे क्या चार्ज है? वन, तो वन लिखता हूं, ठीक है। अब दूसरा एलिमेंट आ गया तो प्लस डालूंगा, ठीक है। और एमएन का निकालना तो उसे पुट करूंगा एक्स, क्या पुट करूंगा बेटा? एक्स, फिर प्लस क्योंकि दूसरा एलिमेंट आ गया। ओ पे क्या है? माइनस टू, और कितने हैं ओ, तो मल्टीप्लाई बाय ओवरऑल चार्ज कितना है, कोई भी नहीं है तो is equal to zero. तो यहां से अगर एक्स निकालेंगे तो क्या आ जाएगा? प्लस सेवन। मतलब एमएन पे, इस कंपाउंड के अंदर एमएन पे जो चार्ज है वो क्या है? Plus seven. अगर देखो ध्यान से ऑक्सीडेशन स्टेट ओएस को देखें अगर मैं, तो oxidation state of Mn in KMnO4 is Mn plus seven. तो ऑक्सीडेशन स्टेट को इस तरीके से शो करते हैं, उसी एलिमेंट पे वो चार्ज दिखा देते हैं तो बोलते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट। और अगर हम इस ऑक्सीडेशन नंबर की बात करें तो oxidation number of Mn in KMnO4 is plus seven, बस एक नंबर शो कर देंगे। क्लियर है बेटा? तो दो एग्जांपल्स और आपको दिखाता हूं, ध्यान से देखिएगा बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
क्लियर बेटा? अच्छा, कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करिए वीडियो अगर अच्छी लगी तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बेटा, दो एग्जांपल्स और हैं आपके पास बहुत प्यारे प्यारे, एक करूंगा एक आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये है आपका FeCl3 जो कि अभी आपने पढ़ा था, FeCl3, ठीक है। तो अगर मैं Fe के रेस्पेक्ट में बात करूं तो सबसे पहला है ON, क्या हो गया Fe plus three, और OS इसके लिए क्या हो गया प्लस थ्री, सही है। और इसके रेस्पेक्ट में बात करूं ON तो क्या हो गया Cl minus one, और OS क्या हो गया माइनस वन, ये माइनस वन है, क्लियर है। तो इस तरीके से हो गया। और इसका आप मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताएंगे, ठीक है बेटा। तो ये पोर्शन आपका है, स्टार्ट हो गया क्या, redox reaction स्टार्ट हो गया, इसका मतलब ये खत्म भी होगा, क्लियर है बेटा। तो कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो अगर अच्छी लगी और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर बेटा। आज मैं आप लोगों के लिए redox reaction के अंदर एक बहुत ही इजी और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं, जो कि एक बेसिक है आपके पूरे इस चैप्टर को पढ़ने के लिए। नाम है ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर में आप लोगों को किसी भी कंपाउंड के अंदर एलिमेंट्स की ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट पता करनी है, मतलब उस एलिमेंट पे चार्ज क्या है, ठीक है। जैसे सपोज कहते हैं कि भाई NaCl है, NaCl के अंदर Na पे क्या चार्ज होता है प्लस वन, और Cl पे क्या होता है माइनस वन। तो NaCl के अंदर Na पे प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है या फिर ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है, ओके। चलिए तो ये आपका स्टार्ट करते हैं। टर्म है बेटा, सबसे पहले डिफाइन करते हैं, डिफाइन करते हैं हम ऑक्सीडेशन नंबर को। ऑक्सीडेशन नंबर एक कंपाउंड के अंदर एलिमेंट पे जो ऑथेंटिक चार्ज होगा, जेन्युइन चार्ज होगा, उसे बोलते हैं हम क्या, ऑक्सीडेशन नंबर। जैसे HCl है, HCl के अंदर H पे चार्ज होगा प्लस वन, Cl पे होगा माइनस वन, तो उसे बोलेंगे हम H पे जो चार्ज है, Cl पे जो चार्ज है, उसे बोलेंगे वहां पे उसका ऑक्सीडेशन नंबर। तो an authentic charge, an authentic charge, authentic charge present on an element, present on an element, element in a compound, in a compound called oxidation number। उसे क्या बोलेंगे हम बेटा, ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन नंबर।
जस्ट लाइक कि भाई NaCl है हमारे पास, NaCl के अंदर Na पे प्लस वन होगा, इस पे माइनस वन होगा। तो NaCl तो पूरा एक कंपाउंड है जिसमें Na पे चार्ज है प्लस वन, तो Na पे जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो है प्लस वन और Cl पे है माइनस वन। क्लियर बेटा? तो ये है आपका ऑक्सीडेशन नंबर की स्टेटमेंट, ठीक है। अच्छा, <clears throat> nature में ना कंपाउंड जो होते हैं आपके दो तरीके से पाए जाएंगे। वो आपका पहला है, एक है फ्री स्टेट जो नेचर में आराम से हमें दिखते हैं, जैसे हाइड्रोजन है, ठीक है। हाइड्रोजन नेचर में कैसे पाया जाता है? H2 की फॉर्म में, ठीक है, H2 की फॉर्म में, तो वो उसकी फ्री स्टेट हुई। कार्बन कैसे पाया जाता है? C, ठीक है। कार्बन के एलोट्रॉप्स अलग अलग होंगे, जैसे आ, कोयला हो गया, डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, बकमिंस्टर फुलरेंस हो गया, जैसे बकी बॉल C60 कहते हैं। क्लियर? ओके। तो देखिए दो तरीके के आपके दो तरीके से elements are generally found in nature. सबसे पहला कि भाई वो फ्री स्टेट में पाया जाएगा, दूसरा कंबाइंड स्टेट में। फ्री स्टेट मतलब कि भाई जैसे का, कार्बन है, कार्बन बस अकेला पाया गया आपका तो उसे बोलेंगे हम फ्री स्टेट, ठीक है। H2 है, H2 बस H2 ही होता है तो उसे बोलते हैं हम क्या, फ्री स्टेट में, क्योंकि H जो है वो दूसरे S से अटैच है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि भाई NaCl है, NaCl, HCl, CO2, चलो CO2 की बात करते हैं, CO2 के अंदर C जो है वो दूसरे अलग एलिमेंट से अटैच है, वो है O, तो उसे बोलेंगे C जो है उसके अंदर CO2 के अंदर कंबाइंड स्टेट में है, और O भी जो है वो C से अटैच है तो वो कंबाइंड स्टेट में है किसी दूसरे एलिमेंट के साथ। क्लियर है? ओके। तो ये आपका हम देखते हैं कि भाई फ्री स्टेट में कौन कौन से एलिमेंट पे क्या चार्ज होता है और कंबाइंड स्टेट में एलिमेंट्स पे क्या क्या चार्ज होते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले फ्री स्टेट की बात करते हैं बेटा। सपोज हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन हमारा H2 की फॉर्म में पाया जाता है, उस पर चार्ज क्या होगा? जीरो। N2 है, क्या चार्ज होगा भाई? जीरो। ओके। O2 है, क्या चार्ज होगा बेटा? जीरो। O3 है, क्या चार्ज होगा बेटा? जीरो। सोडियम, सोडियम, सोडियम अगर किसी से रिएक्ट नहीं कर रहा है, इसका मतलब सोडियम पे भी क्या चार्ज है? जीरो। अगर वो Cl के साथ अटैक कर गया तो वो बन गया NaCl, तब Na पे है आपका चार्ज प्लस वन। लेकिन अगर बस सोडियम है तो उसे बोलेंगे उस पर कोई भी चार्ज नहीं है, मतलब वो फ्री स्टेट में है। चार्ज क्या होगा बेटा जी? जीरो। ओके। Cl, Cl अगर किसी के साथ अटैक करता है तो उस पर चार्ज होगा क्या आपका? माइनस वन। लेकिन अगर Cl है, मतलब Cl2, Cl तो होता नहीं है, Cl2, तो उस पर चार्ज क्या होगा बेटा? जीरो। याद रखिएगा। ऐसे ही P4 आपका जीरो, ठीक है बेटा। ऐसे ही आपका S8 पे भी क्या चार्ज होगा? जीरो। क्लियर? ओके। आपका Mg है, Mg अगर किसी के साथ अटैक नहीं करा, मतलब उसने ना इलेक्ट्रॉन लिए ना दिए, तो मतलब उस पर चार्ज होगा जीरो। ओके। एल्यूमिनियम सेम, ये सारे के सारे किसकी बात कर रहा हूं बेटा? फ्री स्टेट की बात कर रहा हूं। किसकी? फ्री स्टेट की, याद रखिएगा फ्री स्टेट। ओके। ऐसे ही आपका है और <coughs> सोडियम, ये सारे हो गए बेटा। ओके। P4 हो गया, ठीक है। सपोज मैं बात करूं एक नोबल गैस ले लेता हूं, तो भाई नोबल गैस जैसे नियोन हो गया, नियोन तो इलेक्ट्रॉन लेता है ना देता है, तो उस पर ऑब्वियसली जो चार्ज होगा वो जीरो होगा। क्लियर? आर्गन सेम, ठीक है बेटा, और भी बहुत सारे हैं, जैसे जिंक हो गया। जिंक जब किसी से रिएक्ट नहीं कर रहा तो ना उसने इलेक्ट्रॉन लिए ना दिए, तो उस पर चार्ज होगा जीरो। ओके ठीक है, तो अब ये हो गए हमारे जो हमने अभी तक पढ़े वो किसके थे बेटा, फ्री स्टेट के थे। ठीक है, अब हम देखते हैं कंबाइंड स्टेट में। कंबाइंड स्टेट में अब स्टार्ट करते हैं H को। H जो जनरली पाया जाता है वो प्लस फॉर्म की, प्लस वन की फॉर्म में, ठीक है, जैसे H plus acid जो होते हैं जो H plus ion lose करते हैं, तो H plus, H किसकी फॉर्म में पाया गया, प्लस की फॉर्म में, तो H पे क्या चार्ज होगा बेटा, प्लस वन। ठीक है, ऐसे ही आपका Na है, Na अगर किसी के साथ रिएक्ट करता है तो क्या चार्ज होगा उस पर वन, क्योंकि Na तो हमेशा Na के आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, टू कॉमा एट कॉमा वन की उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, वो एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा तो अपने ऊपर चार्ज एक्वायर कर लेता है पॉजिटिव वन। ओके, ऐसे ही Mg मैग्नीशियम किसी के साथ अटैक कर रहा है तो ऑब्वियसली उसमें जो चार्ज होगा वो प्लस टू, एल्यूमी, मैग्नीशियम के बाद फिर एल्यूमिनियम प्लस थ्री पे बेटा। कार्बन जो होता है वो प्लस फोर या फिर माइनस फोर दोनों पे एग्जिस्ट करता है, तो एक प्लस फोर लिख देते हैं और दूसरे वाले के लिए माइनस फोर लिख देते हैं। क्लियर बेटा। और जिंक, जिंक हमेशा प्लस टू की फॉर्म में पाया जाता है तो प्लस टू। ऐसे ही आपका ओ हो गया, ओ जनरली, जनरली बात कर रहा हूं, इन दोनों को तो और एक्सेप्शनली मुझे पढ़ाना है, एच टू को और ओ टू को। इस पे जो होता है माइनस टू होता है, क्या होता है, माइनस का टू। ठीक है, इसको और इसको हम अलग से पढ़ेंगे क्योंकि इनकी आ, कुछ अलग अलग स्टेट्स भी हैं जो इस स्लाइड के बाद आपको दिखाऊंगा। क्लियर बेटा? ओके, देखिए और देखते हैं एफ। एफ दुनिया का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, जैसे सबको पता है, तो एफ पे तो हमेशा अगर वो कंबाइंड स्टेट में है तो इसका मतलब उस पे जो चार्ज पाया जाएगा वो होगा माइनस का वन। क्या पाया जाएगा बेटा, माइनस का वन। ऐसे ही अगर हम बात करें नाइट्रोजन की तो नाइट्रोजन माइनस थ्री ईटीसी। तो आपको समझ आ गया है कि भाई कंबाइंड स्टेट और आपके फ्री स्टेट क्या होते हैं। जैसे पोटेशियम की बात करें, इसी के अंदर पोटेशियम की, पोटेशियम हो गया प्लस वन पे पाया जाता है, कैल्शियम हो गया प्लस टू पे पाया जाता है बेटा। क्लियर? तो ये आपके फ्री स्टेट और कंबाइंड स्टेट है। ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूं <clears throat> कि भाई हाइड्रोजन किस किस तरीके से पाए जाएंगे और उन पे चार्ज क्या होगा। जनरली तो हमने बताया है कि भाई उस पे जो देखा जाता है वो प्लस वन चार्ज है और ओ पे जो पाया जाता है वो होता है माइनस टू का। लेकिन ओ की दो तीन और कंडीशन है, एक होता है पैरोक्साइड, एक होता है सुपर ऑक्साइड और एक होता है जो हम इसकी बात कर रहे हैं तो हमने पढ़ाई है ऑक्सीजन की। क्लियर है बेटा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले देखते हैं। ये देखिए, सबसे पहले ऑक्सीजन की बात करते हैं। ऑक्सीजन को देखो, मैं सबसे पहले तो एक फ्री स्टेट में दिखाता हूं आपको। फ्री स्टेट में ऐसे पाया जाएगा। अगर ऑक्सीजन को मैं नॉर्मल ऑक्साइड में देखूं, जैसे CO2 तो कार्बन डाइऑक्साइड है, तो उस पर चार्ज होता है माइनस का टू। ठीक है, अगर ऑक्सीजन को देखूं मैं पैरोक्साइड में तो माइनस वन, अगर ऑक्सीजन को देखूं सुपर ऑक्साइड में तो आपका होता है माइनस ये। तो ये आपका है किस पे, फ्री स्टेट में बेटा, और ये बाकी के जो तीनों हैं ये कंबाइंड स्टेट में है।
किसमें है? कंबाइंड स्टेट। ये जो है आपका नॉर्मल ऑक्साइड है, नॉर्मल ऑक्साइड है। एग्जांपल भी दे दूंगा आपको मैं अभी। ये आपका पेरोक्साइड है, इसमें माइनस वन चार्ज है, peroxide. This is what superoxide, ये है सुपर ऑक्साइड। इसका एग्जांपल लेते हैं Na2O, ठीक है। तो इसके अंदर जो O पे चार्ज है वो क्या है? माइनस का टू है। क्या है? माइनस का टू। इसके अंदर एग्जांपल देखते हैं, इसे हम बोलेंगे सोडियम ऑक्साइड। क्या बोलेंगे इसके? सोडियम। इसका फॉर्म नाम है सोडियम ऑक्साइड बेटा। इसका नाम है जो लिखूंगा मैं Na2O2, इसके कहते हैं सोडियम पेरोक्साइड, सोडियम पेरोक्साइड, ठीक है। इस पे चार्ज है O पे माइनस वन, ठीक है। दूसरा है आपका लास्ट NaO2, इसे कहते हैं sodium superoxide, sodium superoxide, sodium superoxide. तो इस पे O पे क्या होगा? माइनस का आधा चार्ज पाया जाता है। क्लियर है बेटा? तो ऑक्सीजन आपको देखिए, लेकिन जनरली मिलेगा आपको वो ये मिलेगा, ठीक है बेटा, जनरली ये मिलेगा, मैंने जनरली बताया। और अब हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन पे सबसे पहला फ्री स्टेट में तो आपको पता ही है H2 पाया जाता है, ये फ्री स्टेट है बेटा, फ्री स्टेट है, ठीक है। <coughs> लेकिन अगर मैं बोलूं कि भाई एक हाइड्राइड है, मतलब मेरे पास हाइड्रोजन जो है वो मेटल के साथ अटैच है, हाइड्रोजन जो अगर मेटल के साथ अटैच होता है तो बोलते हैं मेटल हाइड्राइड। क्या बोलते हैं? मेटल हाइड्राइड, मेटल हाइड्राइड, ठीक है। और नॉन मेटल के साथ अटैच होता है तो उसे बोलते हैं नॉन मेटल हाइड्राइड। एग्जांपल्स आपको दिखा दूंगा अभी मैं। नॉन मेटल हाइड्राइड देखिए मेटल के साथ अटैच कराते हैं तो सोडियम के साथ कराते हैं सपोज, तो इसे बोलेंगे हम सोडियम हाइड्राइड, सोडियम हाइड्राइड ये आपका है। सपोज मैं ले लेता हूं NH3, तो इसे बोलते हैं अमोनिया, सबको पता है, और नॉन मेटल के साथ अटैच है तो इसे बोलेंगे नॉन मेटल हाइड्राइड, ठीक है। अच्छा, <clears throat> अगर मैं यहां बात करूं, ध्यान से देखिएगा बेटा, अगर मैं यहां बात करूं NaH की, तो NaH में Na जो है वो मेटल है, मेटल है तो मतलब वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, तो Na पे चार्ज क्या होगा? पॉजिटिव, तो H पे क्या होगा यहां पे? माइनस वन। तो जैसा कि हमने पढ़ा है भाई, जनरली जो H पे चार्ज होता है वो होता है आपका प्लस वन, लेकिन अगर वो किसी मेटल के साथ अटैच है तो उसको याद रखिएगा उस पर चार्ज होगा माइनस वन। ये एक्सेप्शन है आपका एक तरीके से, ठीक है ना। ओके, तो यहां पे मेटल हाइड्राइड में H पे होता है माइनस वन चार्ज। फिर आपका नॉन मेटल है, हाइड्रोजन किससे अटैच है? नाइट्रोजन से। अब नाइट्रोजन जो है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, और आपको पता है कि नाइट्रोजन जो है वो नॉन मेटल है, तो ऑब्वियसली वो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, अपने पर चार्ज करेगा एक बार नेगेटिव। तो N पे यहाँ पे तीन नेगेटिव होंगे और यहाँ पे हर हाइड्रोजन पे प्लस वन होगा। तो जब आपका हाइड्रोजन किसी भी नॉन मेटल से अटैच होता है तो वहां पे हाइड्रोजन पे चार्ज क्या होता है, प्लस वन। क्लियर है बेटा, इसको याद रखिएगा। अब हम बढ़ते हैं इसके क्वेश्चंस पे। बहुत इजी क्वेश्चंस है, दस बारह क्वेश्चंस है अराउंड, और अच्छे खासे क्वेश्चंस होंगे बेटा, ध्यान से देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। ये है कुछ आपके पास क्वेश्चंस है। सबसे पहला है आपका के एम एन फोर। जो भी अंडरलाइन एलिमेंट्स है ना उसकी हमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। जैसे यहां इसके अंदर है एम एन पे, यहां पे एम एन पे, यहां पे सी आर पे, यहां पे सी एल पे, यहां पे एम एन पे, यहां पे बी पे, यहां पे सल्फर पे, यहां पे एन पे, यहां पे एम एन पे, नाइट्रोजन पे, आई पे, और यहां पे जो लिखा हुआ है ये आपका कुछ थोड़ा सा अलग हो गया है बेटा, तो इसको लिख देते हैं H two C R O four है, H two C R O four है, इसके अंदर सी आर पे, और यहां तो लिख ही दिया है। क्लियर? ओके। <coughs> सपोज निकालते हैं हम के एम एन फोर के अंदर एम एन पे, <coughs> तो किस तरीके से करेंगे ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले के है, के जो है वो यहाँ पे कंबाइंड है कि फ्री है। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये एम एन के साथ और ओ के साथ अटैच हो रखा है, तो ये है कंबाइंड स्टेट में, और कंबाइंड स्टेट पे पोटेशियम जो है वो हमेशा एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा तो पोटेशियम पे चार्ज क्या होगा, प्लस वन, ठीक है ना। ओके, तो पोटेशियम पे प्लस वन इसके लिए, पोटेशियम के लिए। अब दूसरा एलिमेंट आया कौन सा, एम एन, तो आपको प्लस लिख के और उसका निकालना है तो एक्स पुट कर देंगे। क्या पुट कर देंगे, एक्स, ठीक है, ओके। फिर एम एन का हो गया एक्स जिसका निकालना है हमें, उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया तो हम एक प्लस साइन लेंगे दोबारा, और ऑक्सीजन पे क्या, क्या चार्ज होता है भाई, माइनस टू, क्योंकि यहाँ पे है वो कंबाइंड स्टेट में, और यहाँ पे ना पैरोक्साइड है ना सुपर ऑक्साइड है, तो नॉर्मल ऑक्साइड में नॉर्मल ऑक्साइड में माइनस टू होता है, तो माइनस टू लिख देंगे, ओके। और कितने ऑक्सीजन है बेटा, चार, तो मल्टीप्लाई बाय चार, और इस पूरे पे क्या चार्ज है, कोई भी चार्ज नहीं है, यहाँ पे देखिए कोई चार्ज नहीं है, तो is equal to में जीरो। इसको सॉल्व करेंगे ना तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी प्लस सेवन, मतलब यहाँ पे जो एम एन है वो प्लस सेवन में पाया गया। क्लियर है बेटा? तो इस तरीके से आप एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकते हैं। इसको देखते हैं, यहाँ पे K two M N O four है, तो पोटेशियम, पोटेशियम का वन होता है, और कितने पोटेशियम है, दो। अब एम एन, एम एन का निकालना है तो एक्स पुट करते हैं उसको, ठीक है। फिर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितने हैं बेटा, चार है, और एक पे दो होता है, तो is equal to में हो जाएगा ये, यहां पे निकाल देंगे हम एक्स की वैल्यू सिक्स। क्लियर बेटा? एम एन निकालना है तो एक्स, और एक ओ का होता है माइनस टू, और कितने हैं चार, और कोई चार्ज नहीं है तो is equal to में जीरो। यहां पे निकालते हैं बेटा सी आर का, वन इंटू टू, पोटेशियम पे वन होता है, सी आर कितने हैं दो, तो यहां पे टू एक्स हो जाएगा, दो सी आर है ना, और oxygen minus two into seven और is equal to zero, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू हो जाएगी प्लस सिक्स, मतलब यहाँ पे जो ये सी आर पाया गया, सी आर पे आ जाएगा प्लस सिक्स चार्ज। ऐसे ही आप इसके अंदर निकाल सकते हैं, एच का होता है प्लस वन, इसको पुट करते हैं x plus minus two into four is equal to में जीरो, तो x की वैल्यू हो जाएगी प्लस में सेवन, सी एल जो है वो प्लस में सेवन, ठीक है। इसका निकाल के देखते हैं, ये नाइट्रिक एसिड आपका one plus x plus minus two into three is equal to zero, तो यहाँ पे x की वैल्यू होगी प्लस फाइव। इसको निकालते हैं, चलिए चार्ज वाला भी एक निकाल के देखते हैं। आई ओ थ्री ऊपर एक नेगेटिव है, तो आई को पुट करते हैं x O minus two into three, और चार्ज क्या भाई ओवरऑल माइनस है, दिख रहा है ये, तो इज इक्वल टू में डाल देंगे यहाँ पे माइनस वन, तो एक्स आ जाएगा यहाँ पे प्लस फाइव, ठीक है। यहां निकालते हैं इसका, इसी को निकालते हैं यहाँ पे देखिए, एच का एक होता है, दो है तो टू इंटू वन, ठीक है, plus x plus minus two into four is equal to में जीरो, तो एक्स की वैल्यू होगी यहाँ पे प्लस सिक्स। क्लियर है बेटा? तो बाकी के ना आप लोगों के लिए होमवर्क है कि आप लोग मुझे करके बताएंगे किस किस का, इसका सल्फ्यूरिक एसिड का, इसका, इसका और इसका, ठीक है बेटा। तो ये आपका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का, ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का पूरा का पूरा लेक्चर बहुत इजी तरीके से बताया मैंने आपको। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों को शेयर करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर। आज मैं आप लोगों को redox reaction का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाऊंगा, जिसे हम बोलते हैं balancing the redox reaction. Balancing the redox reaction basically आपके ट्वेल्थ के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। चैप्टर आपका ट्वेल्थ के अंदर है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, जिसके अंदर इसकी रिएक्शंस इन्वॉल्व होती हैं अच्छे खासे लेवल पे। ओके, उसके बाद आपका आता है D and F block elements twelfth class के अंदर, उसके अंदर दो नंबर का सेम जो पढ़ाऊंगा बिल्कुल रिएक्शंस वैसी ही मिलेंगी आप लोगों को। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और वहां पे दो नंबर का बोर्ड के अंदर क्वेश्चन आता है भाई, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं balancing the redox reaction. Balancing the redox reaction. चलिए balancing the redox reaction के अंदर, <clears throat> balancing the redox reaction के अंदर आपको दो तरीके से बैलेंसिंग करनी है बेटा, ठीक है। जैसा कि आपको दिख रहा है ये balancing the redox reaction है। Balancing the redox reaction के अंदर आपके दो मेथड्स है। पहला है हाफ रिएक्शन मेथड, जिसका दूसरा नाम है आयन इलेक्ट्रॉन मेथड। दूसरा है आपका ऑक्सीडेशन नंबर मेथड। तो इन दोनों मेथड से हम बैलेंसिंग करेंगे इस लेक्चर के अंदर। क्लियर? ओके, बहुत इजीली आप लोगों को समझा दूंगा, बहुत कोर कॉन्सेप्ट से, जिसमें neet के भी आप क्वेश्चंस और jee मेंस के भी क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर लेंगे। ठीक है बेटा, ध्यान से देखिएगा बस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आपको एक वर्ड पता होना चाहिए, KMnO4। KMnO4, KMnO4 होता है आपका पोटेशियम परमैंगनेट। पोटेशियम परमैंगनेट को अगर मैं आयोनाइज करूं, ध्यान से देखिएगा, पोटेशियम परमैंगनेट को अगर मैं आयोनाइज करूं बेटा, के एम एन ओ फोर होता है, K M N O four. K M N O four को अगर मैं आयोनाइज करूं तो पोटेशियम जो होता है वो अलग निकल जाएगा आपका, ठीक है, और बचेगा आपका M N O four negative, ठीक है। इसको बोलूंगा मैं पोटेशियम आयन, क्या बोलूंगा इसको? Potassium ion, potassium ion. और इस वाले को बोलूंगा permanganate ion, permanganate ion, permanganate ion. Clear? जो ये है आपका के एम एन ओ फोर का M N O four negative, इसी को हमें अभी एसिडिक मीडियम के अंदर रिडक्शन रिएक्शन, बेसिक मीडियम के अंदर रिडक्शन रिएक्शन, न्यूट्रल मीडियम के अंदर रिडक्शन रिएक्शन में रिएक्शन देखनी है, ठीक है। तो अभी हम के एम एन ओ फोर का पढ़ेंगे, इसके बाद हम सारी की सारी रिएक्शंस रिडक्शन की पढ़ेंगे, इसके अंदर भी और इसके बाद वाली भी, जो कि होगी K two C R two O seven की। उसके बाद हम सारी ऑक्सीडेशन रिएक्शंस पढ़ेंगे, फिर दोनों को मिला देंगे तो हमारी पूरी की पूरी रेडॉक्स फॉर्म हो जाएगी बहुत इजीली। और ध्यान रखिएगा, बहुत कोर कॉन्सेप्ट है, ठीक है। <clears throat> तो याद रखिएगा, सबसे पहले एसिडिक मीडियम में देखें तो हमारा M N O four negative, M N O four negative आपका एसिडिक मीडियम में कन्वर्ट होता है एम एन टू प्लस के अंदर, इसको याद रखिएगा। क्लियर है? ओके। अब मैं यहां पे इसको बैलेंस करूंगा। एसिडिक मीडियम है तो एसिडिक मीडियम में इलेक्ट्रॉन बैलेंस होंगे, एम एन बैलेंस होगा, ओ बैलेंस होगा, लेकिन एक्सटर्नली मैं जो यूज करूंगा एसिडिक मीडियम में बैलेंसिंग के लिए वो यूज करूंगा H two O and H plus, ठीक है, क्योंकि एसिडिक मीडियम है तो H plus का मैं यूज कर सकता हूं बैलेंसिंग के लिए, और H2O का तो मैं कर ही सकता हूं क्योंकि H2O जो है वो एसिडिक भी है और बेसिक भी है। H2O के अंदर H plus भी होता है और OH भी होता है, इसलिए वो एम्फोटेरिक कहलाता है। एम्फोटेरिक मतलब एक ऐसा सब्सटेंस, एक ऐसी चीज जो एसिडिक और बेसिक प्रॉपर्टी दोनों की दोनों शो करती हैं। क्लियर? ओके, तो सबसे पहले इसको मैं बैलेंस करता हूं। <clears throat> यहां पे मैं Mn पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेता हूं, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी सबको आती होगी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट, तो मैं बता देता हूं यहां पे निकाल के। Mn को पुट करता हूं मैं X प्लस O पे चार्ज होता है माइनस टू और कितने हैं फोर, चार्ज पूरे पे है माइनस वन, तो is equal to minus one. यहां पे सॉल्व करेंगे ना x की वैल्यू, तो x आ जाएगा आपका प्लस सेवन। यहां पे Mn पे चार्ज है प्लस का टू, यहां पे Mn पे है प्लस सेवन, प्लस सेवन से प्लस टू में गया, मतलब ये पांच इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है। जैसे सपोज करते हैं अगर मैं यहां पे एक इलेक्ट्रॉन डालूं, इलेक्ट्रॉन पे क्या चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज, एक इलेक्ट्रॉन डालूंगा तो इस पे चार्ज हो जाएगा प्लस सिक्स, दो डालूंगा तो प्लस फाइव, तीन डालूंगा तीसरा इलेक्ट्रॉन मतलब तो प्लस आपका हो जाएगा फोर, एक और डालूंगा तो प्लस थ्री, एक और डालूंगा तो प्लस टू। मतलब यहां पांच इलेक्ट्रॉन्स को अगर मैंने ऐड कराया, पांच इलेक्ट्रॉन्स को ऐड कराया तो यहां पे Mn का चार्ज बराबर हो गया, यहां भी कितना हो गया प्लस टू हो गया, क्योंकि पांच इलेक्ट्रॉन्स पे ऐड कर दिया। क्लियर? तो M यहां मैंने इलेक्ट्रॉन बैलेंस कर दिए। <clears throat> इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने के बाद ध्यान सुनिएगा, अब मैं बैलेंस करूंगा Mn को। Mn कितने हैं भाई? एक है यहाँ पे, यहाँ पे भी एक है, तो Mn पहले से ही बैलेंस है। अब बचा क्या? O, O बचा। O, O को बैलेंस करूंगा किस मीडियम में कर रहा हूं भाई? एसिडिक मीडियम में, तो यूज करूंगा H2O और H plus का। क्लियर? तो एसिडिक मीडियम में हम O को किस तरीके से बैलेंस करते हैं? जिस साइड, ध्यान सुनिएगा, जिस साइड जितने H कम होते हैं, सॉरी, जिस साइड जितने O कम होते हैं उस साइड उतने ही वाटर ऐड करेंगे। रिएक्टेंट पोर्शन में कितने O हैं? चार, ठीक है। प्रोडक्ट में कितने हैं? जीरो। तो किधर कम है? इधर कम है। कितने कम है? चार। इधर चार है, इधर जीरो है। तो जिस साइड जितने कम होते हैं ऑक्सीजन उस साइड उतने ही वाटर ऐड करते हैं। तो इस साइड मैंने चार H2O add कर दिए, ठीक है। और जिस साइड वाटर ऐड करोगे उसके ऑपोजिट साइड में उससे double H plus ions add कर दीजिए, H plus ion. Reaction देखिए बैलेंस होगी, ठीक है। और इसको मैं एसिडिक मीडियम में कर रहा हूं क्योंकि H plus का यूज कर रहा हूं भाई बैलेंसिंग के लिए, और रिडक्शन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन का गेन है। इलेक्ट्रॉन का गेन जहां भी होता है वो रिएक्शन क्या कहलाती है? रिडक्शन रिएक्शन कहलाती है। क्या? रिडक्शन। तो एसिडिक मीडियम में याद रखिएगा, एसिडिक मीडियम में MnO4 negative Mn2 plus के अंदर कन्वर्ट होता है। अब बात करते हैं बेसिक में। तो बेसिक में हम किस किस चीजों का यूज करेंगे? जैसे एसिडिक में H2O और H plus का किया था, तो बेसिक में H2O का एंड OH नेगेटिव का यूज करेंगे। क्लियर है? ओके। और रिडक्शन है तो ऑब्वियसली गेन ही होगा। अभी हम रिडक्शन रिडक्शन पढ़ रहे हैं, इसके बाद K2Cr2O7 की भी सारी रिडक्शन रिएक्शंस पढ़ेंगे। तो जैसे कि एसिडिक मीडियम के अंदर MnO4 negative आपका कन्वर्ट हुआ था Mn2 plus के अंदर, सेम here यहां पे MnO4 negative convert होगा, लेकिन दूसरे सब्सटेंस में, नाम होगा उसका MnO4 2 negative. यहां पे हमने देखा भाई Mn पे जो चार्ज था वो प्लस सिक्स था, यहां पे निकालेंगे तो Mn पे आ जाएगा प्लस सिक्स। क्लियर है? प्लस सेवन से प्लस सिक्स, ओके। तो जब यहां पे प्लस सेवन से प्लस टू था तो पांच इलेक्ट्रॉन ऐड किए, यहां प्लस सेवन से प्लस सिक्स है तो कितने इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन को ऐड करेंगे। क्लियर है? यहां भी गेन हुआ तो रिडक्शन है। क्या है? रिडक्शन, ओके। प्लस सेवन से प्लस सिक्स, एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया। बहुत इजी है, आप लोग ध्यान से समझिएगा, क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गया, इलेक्ट्रॉन गेन है और तो रिडक्शन है। Mn कितने हैं यहाँ पे? एक, यहां भी एक है तो Mn तो बैलेंस है। O कितने हैं? चार, यहां भी चार, तो Mn भी, O भी बैलेंस है। तो ये रिएक्शन होगी आपकी, यहां पे आपको H2O और OH का यूज ही नहीं करना पड़ा। लेकिन अगर बात करें न्यूट्रल मीडियम रिडक्शन रिएक्शन की, न्यूट्रल मीडियम जहां भी आ जाए ना बेटा, इसको समझ जाइएगा ये स्लाइटली बेसिक होगा। क्या होगा बेटा? ये स्लाइटली बेसिक मीडियम होगा, हल्का बेसिक। क्लियर है? <clears throat> स्लाइटली बेसिक या फिर न्यूट्रल मीडियम के अंदर MnO4 negative जो है आपका कन्वर्ट होता है MnO2 के अंदर। यहां पे निकालेंगे तो Mn पे हो जाएगा प्लस सेवन, यहां पे निकालेंगे तो Mn पे हो जाएगा प्लस फोर। क्लियर है? प्लस सेवन से प्लस फोर मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स का गेन है? तीन इलेक्ट्रॉन्स का गेन है। कितने का? तीन इलेक्ट्रॉन्स का। ओके, <coughs> तीन इलेक्ट्रॉन्स का गेन है। ओके, अब देखिए इलेक्ट्रॉन बैलेंस कर दिए भाई, न्यूट्रल है लेकिन है तो बेसिक ही, स्लाइटली बेसिक है, तो इसके अंदर भी क्या यूज करेंगे, H2O और H plus, OH नेगेटिव का बैलेंस करने के लिए, ठीक है। एसिडिक में क्या कर रहे थे, जिस साइड जितने O कम है, व्हाट्सएप लैंग्वेज में लिख लीजिएगा, जिस साइड जितने O कम है उस साइड उतने ही H2 add किए, उसके ऑपोजिट साइड में उससे डबल H प्लस ऐड किए, रिएक्शन अपने आप बैलेंस हो गया। आपने देखा बेसिक मीडियम में उसका उल्टा करेंगे, बेसिक में उसका उल्टा, जिस साइड जितने O ज्यादा है, जिस साइड जितने O ज्यादा है उस साइड उतने ही वाटर ऐड करेंगे। तो यहां पे कितने O है, चार है, यहां पे कितने हैं, दो, तो किस साइड ज्यादा है, इतने, कितने ज्यादा है, दो ज्यादा, यहां चार है या दो है तो दो ज्यादा है, तो यहां पे दो वाटर जोड़ दीजिए, टू एच टू ओ, और उसके ऑपोजिट में उससे डबल OH नेगेटिव, रिएक्शन होगी बैलेंस, चेक कर लीजिएगा ध्यान से, क्लियर है बेटा। और इलेक्ट्रॉन का गेन है तो ऑब्वियस है कि ये आपकी रिडक्शन रिएक्शन ही है, क्लियर है। एसिडिक बेसिक में इस फंडे को याद रखिएगा ओ बैलेंस करने के लिए, बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होती है, क्लियर है। आपको हमेशा ऐड वाटर ही करना है, अगर एसिडिक है तो जिस साइड कम है, बेसिक है तो जिस साइड ज्यादा है, वाटर ही सबसे पहले ऐड करना है, उसके ऑपोजिट में आपको OH और H प्लस ऐड करना है with respect to the acidic या फिर बेसिक या फिर न्यूट्रल, जिसको हम बोल रहे हैं स्लाइटली बेसिक मीडियम, क्लियर है बेटा। तो इन रिएक्शंस को आप बहुत ध्यान से रखिए, याद रखिएगा, क्लियर है। नोट करिए जल्दी इसको, जल्दी फास्ट नोट करिए बेटा इसको, क्लियर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब है आपका K two C R two O seven, K two C R two O seven, इसे कहते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट। पोटेशियम डाइक्रोमेट को अगर मैं आयनाइज करूं, ये है K two C R two O seven, इसको अगर आयनाइज करूं मैं तो दो K plus plus C R two O seven two negative, ये वाला कुछ नहीं है, ठीक है ना, C R two O seven two negative, इसको बोलूंगा। मेन कंटेंट ये है, जैसे के एम एन फोर के अंदर था मेरा क्या, एम एन फोर नेगेटिव, इसके अंदर है C R two O seven two negative. C R two O seven two negative को बोलेंगे डाइक्रोमेट आयन, क्या बोलेंगे, डाइक्रोमेट आयन। इसी को ले लीजिए डाइक्रोमेट और लगा दीजिएगा आयन, ठीक है ना, और ये हो जाएगा आपका potassium ion. Okay, acidic, basic, neutral, neutral मतलब आपको पता ही है slightly basic medium, slightly basic medium, slightly basic होगा, क्लियर है। <coughs> एसिडिक, बेसिक, न्यूट्रल, ठीक है, ओके। चाहे आपका एसिडिक हो C R two O seven two negative, C R two O seven two negative, C R two O seven two negative, चाहे एसिडिक हो, बेसिक हो या न्यूट्रल हो, तीनों केसेस में ये सी आर प्लस थ्री के अंदर ही कन्वर्ट होगा, सी आर प्लस थ्री के अंदर ही कन्वर्ट होगा, क्लियर है। तो सबसे पहले चार्ज निकाल लेते हैं बेटा, देखिए चार्ज, यहां पे निकाला मैंने तो ये प्लस थ्री दिख ही रहा है आपको, यहां पे निकाला तो ये प्लस थ्री है ही, यहां पे तो दिख ही रहा है प्लस थ्री। यहां पे निकालते हैं भाई सी आर की, तो इसको पुट, पुट करते हैं पहले टू एक्स, सी आर का निकाल रहे हैं और सी आर कितने हैं दो, तो टू एक्स, ओके। फिर plus minus two into seven is equal to minus two, तो यहां पे एक्स की वैल्यू अगर कैलकुलेट करेंगे ना तो प्लस सिक्स आ जाएगी, तो हर जगह प्लस सिक्स, यहां भी प्लस सिक्स हो जाएगी। क्लियर है? तो एक सी आर पे यहां पे क्या है प्लस सिक्स है, एक सी आर पे यहां पे क्या है तीन है, तो एक सी आर के रेस्पेक्ट में तीन इलेक्ट्रॉन ऐड होंगे, लेकिन कितने सी आर है दोनों साइड में बैलेंस करेंगे जब, तो दो दो सी आर है, तो एक सी आर के रेस्पेक्ट में तीन इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो दो सी आर के रेस्पेक्ट में डबल कितने छह इलेक्ट्रॉन्स, कितने सिक्स इलेक्ट्रॉन, यहां भी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, यहां भी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। क्लियर है? तो सी आर बैलेंस कर दिया। सबसे पहले हमने यहां पे सी आर भी बैलेंस कर दिया और इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गया। अब बचा क्या, ओ, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल मीडियम में। क्लियर है? तो एसिडिक मीडियम में ओ को कैसे बैलेंस करते थे आप सबको पता है कि जिस साइड जितने ओ कम है उस साइड उतने ही वाटर ऐड करिए। यहां ओ कितने हैं सेवन, यहां कितने हैं जीरो, तो यहां पे सेवन वाटर, उसके ऑपोजिट में उससे डबल एच प्लस। बैलेंस होगी रिएक्शन, चेक कर लीजिए, आराम से चेक करिएगा, बैलेंस होगी। बेसिक है, बेसिक में तो सेम है, आपको पता ही है कि भाई जिस साइड, जिस साइड जितने ओ ज्यादा होते हैं, इधर कितने ज्यादा है सात ज्यादा, इधर जीरो है, तो इधर सेवन वाटर और उससे डबल फोर्टीन ओ एच नेगेटिव। ठीक है, यहां पे अगेन सेम, क्योंकि ये भी बेसिक ही है, slightly basic, fourteen O H negative and उधर सेवन एच टू ओ। तो सब में आप देख रहे हैं कि के एम एन ओ फोर वाली रिएक्शन में भी या फिर K two C R two O seven की जो ये एसिडिक बेसिक, सब में इलेक्ट्रॉन का गेन है, तो सारी की सारी रिएक्शन कैसे चल रही है, रिडक्शन। कैसी है ये रिडक्शन, कैसी है ये रिडक्शन। क्लियर है? कैसी सारी रिडक्शन रिएक्शन है। क्लियर है? याद रखिएगा उनको, ये आपको याद रखना है कि एसिडिक बेसिक न्यूट्रल मीडियम में कौन सी चीजें किसमें कन्वर्ट होती हैं, K M N O four, K two C R two O seven में याद रखना पड़ेगा आपको। क्लियर है बेटा? ध्यान से सुन लीजिए। ओके, चलिए अब बढ़ते हैं हम, रिडक्शन रिएक्शन कंप्लीट होगी, अब बढ़ते हैं हम ऑक्सीडेशन रिएक्शन में, जिसमें इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। क्या होगा? लॉस होगा। चलिए नोट कर लीजिए बेटा इसको, कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा बेटा। चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अगर अच्छी लगे दोस्तों को भी शेयर करिएगा बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हमारे पास रिएक्शन है एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडेशन रिएक्शंस देखते हैं। एसिडिक मीडियम में, एसिडिक मीडियम में, एसिडिक मीडियम में, हम्म, एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडेशन। तो देखिए बेटा ध्यान से, जिसमें इलेक्ट्रॉन का हमेशा लॉस होगा। पहला F E two plus acidic medium में कन्वर्ट होता है एफ ई थ्री प्लस के अंदर, ठीक है। अच्छा, यहां पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस टू है, यहां पे क्या है, प्लस थ्री, तो मतलब कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा होगा भाई, एक। तो loss, loss of electron is, यहां पे क्या है बेटा आपका ऑक्सीडेशन। दूसरा देखिए आपका है C two O four two negative, convert होता है आपका सी ओ टू के अंदर। यहां पे अगर आप निकालेंगे ना सी पे चार्ज, ऑक्सीडेशन स्टेट सबको निकालना आता होगा। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने, अ, वीडियो अपलोड कर रखी है कि किस तरीके से आप ऑक्सीडेशन नंबर को निकाल सकते हैं, वीडियो जाके देख लीजिएगा बेटा। ओके, चलिए यहां पे निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका प्लस थ्री, यहां पे हो जाएगा ये प्लस फोर, ठीक है। ओके, यहां पे कितने सी है बेटा? दो सी है। यहां पे कितने सी है? एक सी। तो यहां पे सी को बैलेंस कर दिया, दो सी दो सी। एक सी पे चार्ज कितना है? तीन है। एक सी पे कितना चार्ज है? चार चार्ज है। तो एक सी के रेस्पेक्ट में एक इलेक्ट्रॉन इधर ऐड करूंगा, एक, लेकिन इधर सी कितने हैं? दो, इधर सी कितने हैं? तो दो इलेक्ट्रॉन डबल कर देंगे, दो इलेक्ट्रॉन। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है इज आपका ऑक्सीडेशन। याद रखिएगा एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडेशन रिएक्शन में Fe2+ plus converting into Fe3+ plus and, uh, C two O four two negative is converting into CO2, और C two O four two negative is आपका होता है ऑक्सिलेट आयन। क्या होता है बेटा? Oxalate ion, oxalate ion, oxalate ion. फिर थर्ड है आपका <coughs> NO2 negative convert होता है आपका NO3 negative के अंदर, NO3 ऊपर एक नेगेटिव, क्लियर है? ओके, यहां पे भी देख लीजिए, यहां पे निकालेंगे ना इस पे चार्ज, तो इस पे चार्ज होगा प्लस थ्री, यहां पे निकालेंगे तो यहां पे होगा प्लस फाइव, तो यहां पे प्लस थ्री से प्लस फाइव जा रहा है, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है। ओके, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए, एन कितने हैं? एक है, एन कितने हैं? एक है। अच्छा, ऊपर मैंने, अ, यहां टू लगाते ही ना, यहां टू लगाते ही सी भी बैलेंस हो जाएगा और साथ साथ में ओ भी हो जाएगा, चेक करिए। इसलिए मैंने H plus और OH का यूज नहीं करा, H plus और H2O का यूज नहीं करा, और वैसे भी यूज करूंगा एसिडिक है तो H plus और, अ, आपका H2O का यूज करूंगा, क्लियर। यहां पे NO2 है, NO3, electron balance कर दिए, N एक है, N एक है, बैलेंस है। अब बचा क्या? O। Acidic medium में किस तरीके से करते हैं आपको पता है, जिस साइड जितने O कम होते हैं, यहां कितने एक कम है, यहां तीन, दो है या तीन है, तो यहां पे एक H2O और इधर दो H plus कर देंगे, रिएक्शन बैलेंस हो जाएगा, क्लियर। फोर्थ देखिए, फोर्थ है आपका, अ, SO3 2 negative convert हो जाता है आपका SO4 2 negative के अंदर। यहां निकालेंगे तो ये प्लस सिक्स हो जाएगा, यहां निकालेंगे तो ये प्लस फोर हो जाएगा, क्लियर है। इलेक्ट्रॉन कितने, यहां से चार है, यहां दो है, तो कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिए, क्लियर है। सल्फर बैलेंस है, सल्फर देखिए बैलेंस है, यहाँ पे एक एक है, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो चुके हैं। ओ, ओ कैसे बैलेंस होते हैं, जिस साइड जितने ओ कम होते हैं, क्लियर है। तो इस साइड हम कितने, एक वाटर ऐड करेंगे, उस साइड दो H प्लस, बैलेंस होगी रिएक्शन, चेक कर लीजिएगा बैलेंस है। और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन चलेगा, सब में लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ही चलेगा। फिफ्थ देखिए, फिफ्थ है आपका <coughs> Cl negative जो होता है आपका इसके अंदर Cl2 के अंदर कन्वर्ट होता है, तो यहाँ पे जीरो हो गया, यहाँ पे माइनस वन हो गया। क्लियर है? यहाँ पे दो Cl, दो Cl हो गए। ओके, एक Cl पे माइनस वन है, एक Cl पे जीरो, तो दो इलेक्ट्रॉन, दो Cl के रेस्पेक्ट में दो इलेक्ट्रॉन लूज जाएंगे। सिक्स आपका है, सपोज कहते हैं F नेगेटिव कन्वर्ट होता है आपका F2 के अंदर। क्लियर, F2 के अंदर। ओके, और यहां दो इलेक्ट्रॉन ऐसे निकल जाएंगे, सेम वही है यहां पे। क्लियर है? एक सेवंथ है आपका, लास्ट बता देते हैं इसके अंदर, आई नेगेटिव जो होता है एसिडिक में I2 के अंदर कन्वर्ट होता है, तो यहां पे माइनस वन है, यहां पे जीरो चार्ज है, तो दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा, दो इलेक्ट्रॉन्स का। क्लियर है? और यहाँ पे दो, तो एसिडिक में आई नेगेटिव कन्वर्ट होता है I2 के अंदर। इन सातों को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है बेटा। क्लियर है? तो एसिडिक मीडियम में आपकी ये सारी की सारी ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, सारी क्या है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन। क्या है? Oxidation reaction. क्लियर? चल इसको जल्दी नोट कर लीजिए। आप बेसिक पे चलते हैं। बेसिक में जनरली दो ही केस आते हैं आपके, अभी दिखा दूंगा आपको मैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन में सात केसेस है, रिडक्शन में बेसिक मीडियम में आपके दो केसेस आएंगे। देखिए अब जल्दी नोट कर लीजिए इसको बेटा, फास्ट, आपको याद रख लेने हैं बेटा सारे के सारे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, रिडॉक्स से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। ओके, अब देखिए बेटा बेसिक आ गया आपका। <coughs> बेसिक में दो ही हैं। सबसे पहला कि आपका S2O3 2 negative convert होता है आपका SO4 2 negative के अंदर। यहां पे निकालेंगे तो प्लस टू चार्ज होगा, यहां पे निकालेंगे तो प्लस सिक्स होगा। क्लियर है? तो सबसे पहले क्या करते हैं, सल्फर बैलेंस करते हैं। सल्फर यहां कितने हैं? दो हैं, यहां भी बैलेंस करते हैं। तो एक सल्फर के लिए यहां पे चार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, यहां प्लस टू है, यहां प्लस सिक्स है, चार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। लेकिन सल्फर कितने हैं? दो, दो, तो कितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे बेटा? आठ इलेक्ट्रॉन। ठीक है। और बेसिक मीडियम है यहाँ पे, बेसिक, बेसिक में अब बैलेंस करते हैं, सल्फर तो बैलेंस हो चुका है, इलेक्ट्रॉन भी बैलेंस हो चुका है, बचा क्या? ओ। यहां पे कितने ओ है? तीन। यहां कितने हैं चेक करेंगे तो आठ है टोटल, देखिए आठ है। तो जिस साइड जितने ओ ज्यादा होते हैं उस साइड उतने ही वाटर ऐड करिए। यहां पे पांच वाटर ऐड होंगे और उसके ऑपोजिट साइड में उससे डबल, मतलब दस OH नेगेटिव होंगे। बैलेंस होगी रिएक्शन बेटा। क्लियर है? याद रखिएगा। अब थर्ड है आपकी, सॉरी सेकंड है आपकी, एसिडिक मीडियम में आई नेगेटिव किसमें कन्वर्ट होता था? I2 के अंदर। लेकिन बेसिक मीडियम में आई नेगेटिव कन्वर्ट होता है IO3 negative के अंदर, और यहां पे जो चार्ज होगा वो प्लस फाइव होगा, यहां पे होगा माइनस वन। क्लियर है? ओके। <clears throat> अब माइनस वन से प्लस फाइव गया, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? ध्यान से चेक करेंगे तो सिक्स इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं। कितने? सिक्स इलेक्ट्रॉन। और आई एक है, आई एक है, बैलेंस हो गया, बचा क्या? ओ। बेसिक है तो जिस साइड जितने ओ ज्यादा होते होते हैं उस साइड उतने ही वाटर। तो यहां पे तीन H2O add होंगे, उसके डबल सिक्स ओ एच नेगेटिव यहां बैलेंस होंगे, और ये आपका फिर से लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब ये सारी की सारी कैसी रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन। ठीक है बेटा, दो ही केस आएंगे यहाँ पे, यही दो केस है। क्लियर है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो हाफ रिएक्शन मेथड पे हम पहले पढ़ेंगे। किस पे, हाफ रिएक्शन मेथड या फिर आयन इलेक्ट्रॉन मेथड पे। क्लियर है। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर बेटा। क्लियर है बेटा, ओके। चलिए बढ़ते हैं आगे, ध्यान से देखिए। चलिए ये पहला क्वेश्चन है बेटा, हाफ रिएक्शन मेथड या आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से हम करेंगे। इसको मैं सही से लिख देता हूं पहले। ये है आपका MnO4 यहाँ पे और ऊपर नेगेटिव है, क्लियर है। और ये है आई, आपका आई नेगेटिव है, ये आपका MnO2 है, ये आपका I2 है बेटा, क्लियर है। और ये किसमें करना है आपको, बेसिक मीडियम में। तो हाफ रिएक्शन मेथड में अगर आप इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे ना बेटा, तो सबसे पहले देखेंगे कि MnO4 negative जो है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Mn2 के अंदर, ठीक है। अच्छा, और I negative किसमें कन्वर्ट हो रहा है, I2 के अंदर, क्लियर है। ये क्वेश्चन है, दे रखा है, दे रखा है ये आपको, अगर नहीं देता तो आपको प्रिडिक्ट करना पड़ता है कि किसमें कन्वर्ट हो रहा था पहले, क्लियर है। जैसे कि यहां मैं आपको बता दूं, <coughs> यहां पे बेसिक मीडियम दे रखा है, क्वेश्चन में दे रखा है कि I negative converting into I2, लेकिन मैंने जो पढ़ाया आपको कि आई नेगेटिव कन्वर्ट होता है IO3 negative के अंदर बेसिक मीडियम में, किसमें, बेसिक मीडियम में, क्लियर है। लेकिन ये जो मीडियम है ये स्लाइटली बेसिक है, इसलिए ये I2 में कन्वर्ट हो रहा है। देखिए, क्योंकि आपका MnO4 negative जो है MnO2 के अंदर स्लाइटली बेसिक या फिर न्यूट्रल में कन्वर्ट होता है, क्लियर है। तो चलिए हम इसको बैलेंस करते हैं, जो दे रखा है उसके अकॉर्डिंग बैलेंस करते हैं। ये वाली चीज इसके अंदर कन्वर्ट हो रही है, मीडियम है आपका basic, MnO4 negative MnO2, यहां पे चार्ज निकालिए प्लस फोर हो जाएगा, यहां पे निकालेंगे प्लस सेवन हो जाएगा, तो तीन इलेक्ट्रॉन को यहां पे मैंने गेन कर दिया, क्लियर है, प्लस सेवन। ये रिएक्शन वैसे आपने पहले पढ़ी हुई है, क्या MnO4 में आप चेक कर लीजिएगा, मैंने पढ़ा दी थी, ठीक है, ओके। तो प्लस सेवन से ये तीन इलेक्ट्रॉन गेन हो गए, Mn एक है, Mn एक है, क्लियर है बेटा। O चार है, O दो है, तो बेसिक मीडियम है, जिस साइड जितने O ज्यादा होंगे उस साइड उतने ही वाटर ऐड करेंगे, तो दो H2O इस साइड करें और उससे डबल फोर OH नेगेटिव, वहां पे H2 add करें, यहां पे OH नेगेटिव, क्लियर है, ओके। तो यहां पे इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं बेटा, गेन हो रहे हैं, तो इसे बोलेंगे रिडक्शन हाफ रिएक्शन। क्या बोलूंगा इसे, reduction half reaction, R H R, reduction half reaction, clear है। अब दूसरा जो है I negative converting into I two, I negative converting into I two, ठीक है। तो यहां पे माइनस वन है, यहां पे हो गया जीरो, और कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो आई के रिस्पेक्ट में, ये भी पढ़ा हुआ है हमने। अच्छा, इसको बोलेंगे यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो oxidation half reaction, this is called oxidation half reaction. ऊपर कितने इलेक्ट्रॉन का गेन है, तीन का, नीचे दो का लॉस है। अगर मैं आपको तीन इलेक्ट्रॉन दूंगा तो आप भी मुझे तीन ही देंगे ना बेटा। यहाँ पे ये दे रहा दो है, लूज कर रहा है दो, लेकिन गेन तीन हो रहे हैं, तो रिएक्शन ही गलत है। तो रिएक्शन को सही बनाते हैं, इलेक्ट्रॉन को बिल्कुल बराबर, जितने इलेक्ट्रॉन लेने हैं उतने ही देने हैं। तो यहाँ पे क्या करूँगा, मल्टीप्लाई बाय थ्री, और यहाँ पे करूँगा मल्टीप्लाई बाय टू, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक करेंगे तो ये आपके सिक्स हो गए, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, सिक्स हो गए। तो इलेक्ट्रॉन्स को अब मैं काट दूँगा यहाँ पे और रिएक्शन लिख दूँगा जो हमारी है बैलेंस इक्वेशन बेटा, ठीक है। देखिएगा ध्यान से, रिएक्टेंट के सारे उसको ऐड कर दूँगा, प्रोडक्ट के सबको मल्टीप्लाई करके, जो भी मल्टीप्लाई कर रखे हैं। तो सबसे पहले ऊपर वाले को करते हैं मल्टीप्लाई करके टू, तो एच टू ओ कितने हो गए भाई, four H two O plus two M N O four negative plus six I negative. तो ये पूरा रिएक्टेंट का पोर्शन आपका ऐड हो गया। प्रोडक्ट पे आते हैं, two M N O two plus eight O H का नेगेटिव प्लस थ्री आई टू। ये चेक करेंगे तो बेटा ये पूरी की पूरी आपकी balance redox reaction, balance redox reaction, redox reaction क्या होगी यहाँ पे, बैलेंस होगी आपकी। क्लियर बेटा? तो इस तरीके से आप इसको बैलेंस कर सकते हैं। ये लिखना जरूरी है, ये भी लिखना जरूरी है बेटा। क्लियर है? क्लियर बेटा? ठीक है, ओके। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे, इसी पैटर्न पे काम करेंगे हम। क्लियर बेटा? चलिए बढ़ते आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये है आपका, मैं लिखता हूं C R two O seven two negative है और ये एस ओ टू है और ये सी आर प्लस थ्री है, ये है S O four two negative और ये मीडियम है आपका एसिडिक। क्लियर है बेटा? तो सबसे पहले यहाँ पे सॉल्यूशन स्टार्ट कर देते हैं हम। देखिए C R two O seven two negative यही लिखा हुआ है ये। क्लियर है? कन्वर्ट किसमें हो रहा है, सी आर प्लस थ्री के अंदर, ठीक है। और दूसरा वाला है आपका जो एस ओ टू कन्वर्ट होता है आपका S O four two negative के अंदर। ओके, सबसे पहले यहां चार्ज निकालते हैं, यहां पे निकाल लेंगे तो प्लस सिक्स आ जाएगा, यहां पे निकालेंगे तो प्लस थ्री हो जाएगा। सी आर बैलेंस कर दीजिए, दो दो सी आर हो गए, एक सी आर पे प्लस सिक्स है, एक सी आर पे प्लस थ्री है, तो एक सी आर के रेस्पेक्ट में तीन इलेक्ट्रॉन का गेन है यहाँ पे, तो दो सी आर के रेस्पेक्ट में छह इलेक्ट्रॉन्स होंगे। कितने? सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। क्लियर है? ओके, अच्छा इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गया और सी आर भी हमने बैलेंस कर दिया। बचा क्या? ओ एसिडिक मीडियम है, जिस साइड जितने ओ कम होते हैं उस साइड उतने ही वाटर ऐड कर दीजिए, सेवन एच टू ओ और उस साइड में fourteen H plus, fourteen H plus. Clear है? तो और यहां पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, it means कि ये है R H R, R H R. तो ये एक रिडक्शन है तो दूसरा ऑक्सीडेशन होगा भाई, ये गेन करेगा तो ये ऑब्वियस है लूज करेगा, नहीं तो ये ये गेन करेगा तो ये गेन नहीं करेगा बेटा, तो रिएक्शन ही गलत हो गई वो तो। क्लियर है? तो ये हो जाएगी Oxidation half reaction check कर लेते हैं अभी। यहां पे निकालेंगे तो ये हो जाएगा प्लस फोर, यहां पे निकालेंगे ये हो जाएगा प्लस सिक्स। तो सल्फर एक है, सल्फर एक है, तो कितने इलेक्ट्रॉन का लॉस है बेटा, दो का। ओके बेटा, अब यहां बैलेंस करते हैं, सल्फर भी बैलेंस हो गया, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गया, बचा क्या ओ। जिस साइड जितने ओ कम होते हैं, इस साइड दो है, इधर चार है, तो इधर दो एच टू ओ ऐड करेंगे और उसके डबल यहां पे फोर एच प्लस ऐड कर देंगे। फिर यहां पे कितने इलेक्ट्रॉन्स का गेन है, छह का, इधर लॉस कितने का है, दो का, तो इधर मल्टीप्लाई करेंगे तीन, तो ये भी छह हो जाएंगे और ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कट जाएंगे और रिएक्शन आपकी बन जाएगी। मल्टीप्लाई करके पहले रिएक्टेंट रिएक्टेंट पूरा ऐड कर देते हैं। हम्म चलिए पहले हो गया ये 14 H plus plus C R two O seven two negative plus six H two O plus three S O two, ठीक है, मल्टीप्लाई करते चल रहा हूं बेटा, अब प्रोडक्ट वालों करता हूं, टू सी आर तीन प्लस सेवन एच टू ओ, अब मल्टीप्लाई करता हूं नीचे वालों को, three S O four two negative plus twelve, twelve H plus, ये ट्वेल्व है, ट्वेल्व एच प्लस, क्लियर है। अब देखेंगे तो ये रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है, लेकिन इसको और आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं कैसे, यहाँ पे ट्वेल्व एच टू है, इधर फोर्टीन एच टू है, एच ट्वेल्व एच प्लस है, उधर चौदह एच प्लस है, तो इधर इसको उठा के उधर ले जाएंगे ना, जब इसको उठा के, इसको उठा के जब यहां ले जाएंगे, इससे माइनस कर देंगे तो इस साइड में आपके टू एच प्लस बचेंगे, क्लियर है, और इधर का ट्वेल्व एच प्लस गायब हो जाएगा। ओके, यहाँ सेम वाटर, यहाँ वाटर कितने हैं आपके, छह है, इधर सात है, तो इसको उठा के इधर माइनस कर देंगे तो इधर एक एच टू बच जाएगा और जो बचेगी आपकी वो बैलेंस इक्वेशन होगी। क्लियर बेटा? ओके, ठीक है। तो ये आपके दो क्वेश्चंस करवा दिए, एक क्वेश्चन मैं आपको हेल्प करने के लिए दे रहा हूं, आप खुद प्रैक्टिस करिएगा, उसका आंसर मुझे बताइएगा बेटा, ठीक है। तो ये इक्वेशन है बेटा, ध्यान देखिए, ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, एम एन ओ फोर नेगेटिव है, ये कन्वर्ट हो रहा है एम एन टू प्लस के अंदर, एस ओ टू नेगेटिव कन्वर्ट हो रहा है एस ओ फोर टू नेगेटिव के अंदर, और मीडियम है आपका एसिडिक, ठीक है। तो सेम आपको पहले एक आर एच आर बना देनी है, रिडक्शन हाफ रिएक्शन, दूसरी बना देनी है ओ एच आर, ठीक है, और दोनों के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करके इक्वेशन को काट देनी है आपको, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन काट देने हैं और आपकी बन जाएगी कौन सी, रेडॉक्स बैलेंस इक्वेशन। क्लियर बेटा? अच्छा चलिए, अब मैं इसी इक्वेशन को ना, इसी इक्वेशन को, इसी इक्वेशन को मैं कन्वर्ट करके दिखाता हूं आपको हाफ रिएक्शन मेथड से नहीं, ठीक है, <clears throat> इसी रिएक्शन को बैलेंस करके दिखाता हूं हाफ रिएक्शन मेथड से नहीं, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से। उसमें बस आपको पांच स्टेप्स लेने पड़ेंगे और आप उसको इजीली बैलेंस कर देंगे। क्लियर बेटा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसी रिएक्शन को। क्लियर है? चलिए ध्यान देखिएगा बेटा, देखिए ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से करते हैं, ठीक है बेटा, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से। तो चलिए इसके अंदर ना पाँच स्टेप होंगे बेसिकली। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा बेटा, बहुत इजी है, ठीक है। सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन, स्टेप वन में इसी रिएक्शन को लिखेंगे और हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे बेटा, हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट। तो देखिए पहला step, M N O four negative plus S O two converting into M N two plus plus S O four two negative. तो एस की हो जाएगी सल्फर की माइनस प्लस सिक्स, यहाँ पे ओ की माइनस टू, एम एन की प्लस टू, यहाँ पे ओ पे आपको पता ही है माइनस टू, यहाँ पे प्लस फोर हो जाएगी। निकालना आप लोगों को आता ही नहीं आता तो इससे पहले वाले लेक्चर में ऑक्सीडेशन नंबर निकालना मैंने सिखा दिया है सबको, बहुत ब्रीफ डिटेल में, बहुत ज्यादा ब्रीफ डिटेल में। यहाँ पे हो जाएगा प्लस का सेवन, यहाँ पे ओ हो जाएगा माइनस का टू। तो ये आपका पहले स्टेप में हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे आप। स्टेप टू में आगे बढ़ेंगे। अब आप देखिए स्टेप टू है, ठीक है। स्टेप टू में रिएक्शन को फिर से लिखेंगे, M N O four negative plus S O two converting into M N two plus and S O four two negative. Clear, okay. अब क्या करना है, अब आपको चेक करना है भाई किस एलिमेंट ने इलेक्ट्रॉन लूज किए, किसने गेन किए। एम एन चेक करिए, एम एन प्लस सेवन पे था, प्लस टू पे चला गया, तो मतलब सात से दो पे गया, मतलब पाँच इलेक्ट्रॉन को उसने क्या करा, गेन करा, क्या करा, गेन करा। तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ ले जाते हैं और लिख देते हैं गेन ऑफ फाइव इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, gain of five electron, M N ने फाइव इलेक्ट्रॉन गेन करे, ठीक है। अब देखिए ओ माइनस टू था, यहां भी माइनस टू है, यहां भी माइनस टू है, मतलब ओ ने इलेक्ट्रॉन चेंज ही नहीं करे, ना लिए ना दिए। तो ऐसे इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन, ऐसे एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन को ना गेन करते हैं ना लॉस करते हैं, उन एलिमेंट्स को बोलते हैं स्पेक्टेटर आयंस, जो खड़े होकर देखते रहते हैं। स्पेक्टेटर मतलब सपोज कहते हैं कि यहाँ पे एक बंदा है, ये दूसरा बंदा है, इन दोनों में लड़ाई हो रही है और भीड़ देख रही है, भीड़ देख रही है मतलब भीड़ इज स्पेक्टेटर। यहाँ पे भीड़ क्या है, जो देखता है वो क्या है, स्पेक्टेटर, और जो अटैक करता है वो आपका एक ऑक्सीडेशन रिडक्शन कर रहा है। समझ गए रेडॉक्स में आप लोग, क्लियर, ओके। तो ऑक्सीजन ना इलेक्ट्रॉन गेन करे ना लूज करे। अब सल्फर देखते हैं, सल्फर प्लस फोर है, यहाँ प्लस सिक्स है, मतलब इसने दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया, तो यहाँ पे loss of two electrons, loss of two electrons. तो ये आपने सेकंड स्टेप देख लिया। अब थर्ड स्टेप देखिए बेटा, स्टेप थ्री, रिएक्शन फिर से लिख दीजिए, M N O four negative plus S O two converting into M N two plus, और ये हो गया S O four two negative. अब देखिए ध्यान से, अब देखिए इस वाले ने, इस वाले पोर्शन ने कितने इलेक्ट्रॉन को, कितने इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसफर किया है, मतलब गेन किया है, तो वहां फाइव लिख दीजिए। देख रहे ना, इसने फाइव किए तो फाइव नीचे लिख दिया। इसने कितने करा भाई, टू, तो इसने टू लिख दिया। तो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, पांच वाले को इधर, टू वाले को उधर, पांच वाले को इधर, टू वाले को उधर। क्लियर है बेटा? और यही चीज आप इधर भी मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके ठीक है, सेम चीज, ये फाइव हो गया, यहाँ पे टू हो गया, समझ गए? देखिए फाइव चेंज हो रहे हैं ना और टू ही चेंज हो रहे हैं, सेम कर दिया। तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा आपका फोर स्टेप। तो ये मल्टीप्लाई करते हैं, टू उधर चल जाएगा, two M N O four negative plus five S O two, फिर जो होगा two M N two plus plus five S O four two negative. Clear है? ओके, अब इस रिएक्शन के अंदर फोर्थ, फोर्थ पॉइंट के अंदर <clears throat> इसको नोट कर लीजिएगा ध्यान से बेटा, ठीक है। फोर्थ के अंदर O और H को छोड़ के सब बैलेंस कर देंगे, और वो हम बैलेंस कर ही चुके हैं। देखिए Mn कितने हैं, दो, यहां भी देखिए दो है, और O S कितने हैं यहाँ पे आपके पांच हैं, यहां भी S क्या है, पांच है आपके। तो अब फिफ्थ स्टेप में क्या करना है, फोर्थ में हो गया बैलेंस, अब फिफ्थ को इसी में बैलेंस करता हूं, तो फिफ्थ स्टेप भी इसी के अंदर ले लेता हूं मैं। क्या करता हूं, लास्ट में फिफ्थ स्टेप में आप O को बैलेंस करेंगे। क्लियर है? तो मीडियम कैसा था हमारा, एसिडिक हमें पता है, ठीक है। <clears throat> तो रिएक्टेंट चेक करते हैं, इधर कितने H है, इधर हो गए आठ H, ओ ओ आठ ऑक्सीजन हो गए, इधर कितने हैं दस, तो रिएक्टेंट साइड में अठारह है ऑक्सीजन, ठीक है। ओके, यहां चेक करिए, यहां बीस हो गए, यहां अठारह है, चेक करिए, और यहां बीस है, दिख रहा है बीस। तो एसिडिक मीडियम में क्या होता है, जिस साइड जितने ओ कम है उस साइड उतने ही वाटर ऐड करते हैं। तो किस साइड कम है, इधर कितने कम है, दो, तो इधर मैंने दो एच टू ओ ऐड कर दिए और उसके ऑपोजिट साइड में उससे डबल H plus add कर दिए, और ये रिएक्शन आपकी हो गई बैलेंस, किसमें, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड में। क्लियर है बेटा? क्लियर क्लियर है? ओके, कोई भी डाउट होगा तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन बताइएगा। एक और एग्जांपल करते हैं हम, बहुत प्यारा सा, देखिए ध्यान से। क्लियर है? चलिए <clears throat> बढ़ते हैं आगे। एक मैं खुद ही बनाता हूं एग्जांपल आपका। स्टेप वन लेके चलता हूं, ठीक है, पहले वाले को ही, और रिएक्शन लिख देता हूं। मीडियम चलिए ले लेते हैं बेसिक। अब बेसिक मीडियम में ले रहे हैं, बेसिक में <clears throat> आपका है M N O four negative plus I negative converting into M N O four two negative plus I O three negative. Clear है? और मीडियम है बेसिक। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है बेटा, सबसे पहला स्टेप है कि हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल देंगे। तो इसके अंदर तो हमने पचास बार पढ़ लिया, प्लस सेवन होता है, ओ पे माइनस टू होता है, इस पे माइनस वन है, इस पे निकाल लेंगे तो प्लस सिक्स हो जाएगा, ओ पे माइनस टू हो जाएगा, यहां पे निकाल लेंगे हम प्लस फाइव हो जाएगा, यहां पे निकाल लेंगे माइनस टू हो जाएगा। Step one complete. Step two के अंदर रिएक्शन वही लिखेंगे और चेक करेंगे भाई कौन सा इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, कौन सा इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है। क्लियर है? ओके, तो यहां पे लिखेंगे M N O four negative plus I negative converting into M N O four two negative plus I O three negative. Clear है? ऑक्सीजन को चेक करेंगे तो यहां भी माइनस दो है, यहां भी माइनस दो है, तो ऑक्सीजन यहां पे स्पेक्टेटर है, मतलब वो इलेक्ट्रॉन देख रहा है कि भाई क्या हो रहा है, ठीक है, वो ना ले रहा है ना दे रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Okay, M N plus seven से प्लस सिक्स में गया, प्लस सेवन से प्लस सिक्स में गया, तो ये हो गया gain of one electron, gain of of one electron. I minus one से यहां पे है प्लस फाइव, तो loss of six electron, this is loss of six electron. छह इलेक्ट्रॉन्स को उसने क्या करा, लॉस कर दिया। तो सेकंड स्टेप कंप्लीट हो गया। और थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्लियर है? <coughs> ओके, तो यहां पे हो गया आपका M N O four negative plus I negative M N O four two negative I O three negative. ठीक है, ओके, इसने कितना छह का वन करा, वन, यहां पे सिक्स, तो यहां पे वन, यहां पे सिक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। स्टेप फोर हो गया, ये सिक्स हो जाएगा, six M N four negative plus I negative, one multiply करो ना करो फर्क नहीं पड़ता। ये सिक्स अगेन हो गया, M N O four two negative six plus I O three negative. Clear है? अब यहां पे देखिए ओ और एच को छोड़ के सब बैलेंस करिए, एम एन छह, एम एन छह, आई एक, आई एक, बैलेंस। ठीक है, अब इसी के अंदर हम फिफ्थ स्टेप भी ऐड कर देते हैं, जिसको बैलेंस करेंगे हम, फिफ्थ स्टेप भी ऐड करते हैं, इसमें बैलेंस करेंगे हम क्या, ओ। मीडियम कौन सा भाई, बेसिक है, तो जिस साइड जितने ओ ज्यादा होते हैं उस साइड उतने ही वाटर ऐड कर दीजिए। इधर कितने ओ हैं, 24, इधर देखिए ये 24 हो गए, 24 तो 24 है, लेकिन ओ यहां पे तीन ज्यादा है, तो इस साइड तीन ज्यादा है तो तीन एच टू ओ, और उससे डबल, डबल मतलब six O H negative balance कर दीजिए, और ये रिएक्शन आपकी बैलेंस हो गई किससे, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से, नंबर ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से। क्लियर है बेटा? तो ये आपका पूरा का पूरा redox reaction की बैलेंसिंग कंप्लीट हो गई दोनों मेथड से, आयन इलेक्ट्रॉन मेथड जिसको हम हाफ रिएक्शन मेथड भी कहते हैं, और दूसरा आपका ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से भी। क्लियर बेटा? वीडियो अगर अच्छी लगे दोस्तों को शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर। आज मैं आप लोगों को oxidising agent and reducing agent पढ़ाऊंगा और बताऊंगा कि कौन सा कंपाउंड आप कैसे प्रेडिक्ट कर पाएंगे बहुत इजी तरीके से कि फलाना फलाना कंपाउंड is oxidising और दूसरा वाला is reducing agent. Clear है? ध्यान से सुनिएगा बेटा, बहुत इजीली ट्रिक से आपको बता दूंगा। तो इसका लेक्चर है, ये neet और सीबीएसई में एक ही सिलेबस है बेसिकली, ठीक है, और jee मेंस में भी बिल्कुल ऐसे ही आएगा, लेकिन ये ट्रिक आपको एनसीईआरटी के अंदर नहीं मिलेगी। neet की केमिस्ट्री क्लास की how to identify oxidising O A या फिर आर ए, किसका, redox reaction का पार्ट है। क्लियर बेटा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको ना एक चीज पता होनी चाहिए बेटा, चीज है क्या, सुनिए। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब क्या है? जैसे आप ये समझिए कि आपका एलआईसी एजेंट होता है। एलआईसी एजेंट क्या करता है? दूसरों की एलआईसी करता है, यही करता है ना, अपनी खुद की थोड़ा एलआईसी करता है। ऐसे ही प्रॉपर्टी एजेंट होते हैं, प्रॉपर्टी के जो दूसरों को घर दिलाते हैं, ठीक है। तो जो भी एजेंट है वो खुद वो काम नहीं करता, वो दूसरों पे वो काम करेगा, इसको याद रखिएगा, ठीक है। जैसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो वो खुद ऑक्सीडाइज नहीं होगा, वो दूसरों को ऑक्सीडेशन करेगा और खुद क्या होगा, रिड्यूस होगा, खुद क्या होगा, रिड्यूस होगा। और ऑक्सीडेशन की और रिडक्शन की स्टेटमेंट आप लोगों को पता है। ऑक्सीडेशन की स्टेटमेंट क्या होती है? एक ऐसी कोई भी चीज जो इलेक्ट्रॉन को लूज करती है जनरली, ठीक है, और रिडक्शन की जो इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। तो इसका कहने का मतलब ये हुआ इन शॉर्ट कि अगर कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो वो खुद क्या हो रहा होगा, रिड्यूस हो रहा होगा, दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहा होगा, ठीक है। खुद रिड्यूस हो रहा होगा मतलब वो इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा होगा, गेन कर रहा होगा। क्या कर रहा होगा? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमेशा इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं और रिड्यूसिंग एजेंट हमेशा इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं और दूसरों का रिडक्शन करते हैं, खुद ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। क्लियर है? तो स्टेटमेंट देखिएगा और आपको किस तरीके से इजीली पहचानना है आपको दिखा दूंगा। देखो <clears throat> सबसे पहला oxidising and reducing agent. To determine oxidising and reducing agent, पहले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट देखते हैं। Which accept electron in, accept मतलब, एक्सेप्ट मतलब क्या होता है, गेन, एक्सेप्ट मतलब गेन करना, ठीक है ना। Which accept electron in chemical reaction called oxidising agent, ठीक है। इसको ध्यान से व्हाट्सएप लैंग्वेज में याद रखिएगा। जनरली क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो अपनी, जो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट पे होते हैं, जो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट पे होते हैं, जो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं, जस्ट लाइक <coughs> जैसे कुछ एलिमेंट्स की बात करूं मैं, आपको दिखा देता हूं मैं। सपोज मैं बात करूं के एम एन ओ फोर की, के एम एन ओ फोर में एम एन पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं, ठीक है। तो इसका हो गया प्लस वन, इसको x plus minus two into four is equal to zero, तो x की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे प्लस की सेवन, मतलब एम एन जो है यहाँ पे प्लस सेवन कहलाएगा। तो और एम एन मैक्सिमम सात ही इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है और वो मैक्सिमम उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो सकती है, प्लस सेवन। इसका मतलब जो के एम एन ओ फोर है वो एक तरह का बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। दूसरा देखो, सपोज मैं कहता हूं कि अभी आपने बैलेंसिंग आप लोगों ने डैम श्योर पढ़ ली होगी, ठीक है। K two C R two O seven, अगर आप लोगों ने बैलेंसिंग नहीं पढ़ी रेडॉक्स की तो मैंने अपलोड कर रखी है, आप लोग जाके देख लीजिएगा दोनों मेथड से, चाहे वो आयन इलेक्ट्रॉन मेथड हो या फिर ऑक्सीडेशन नंबर मेथड। यहां पे सी आर को निकालते हैं तो यहां पे हो जाएगा one into two plus two x plus minus two into seven और इज इक्वल टू में क्या हो जाएगा जीरो। एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो प्लस सिक्स आ जाएगी, मतलब सी आर यहाँ पे क्या है प्लस सिक्स में है, प्लस सिक्स में। तो ये इसकी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है, मतलब ये क्या है, एक तरीके के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। कोई भी एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है ना तो उसे बोलते हैं हम क्या, वो एक तरह का स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब रिड्यूसिंग एजेंट देखिए बेटा, reducing agent those donate, those या फिर which donate electron in chemical reaction called reducing agent. Generally जो अपनी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट पे होते हैं, मिनिमम, मिनिमम मतलब नेगेटिव भी कह सकते हैं आप, मिनिमम मतलब नेगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट भी कह सकते हैं आप। तो देखिए यहां हम बात करते हैं <coughs> मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की और यहां बात करते हैं मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की। क्लियर है? <coughs> देखिए ध्यान से, पहले हाइड्रोजन की बात करते हैं। हाइड्रोजन की मैक्सिमम क्या होगी भाई, प्लस वन, और मिनिमम क्या हो सकती है उसकी, माइनस वन। मैक्सिमम जब वो एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और जब वो एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो उसकी मिनिमम होगी। क्लियर है? ओके। कार्बन की plus four maximum, minus four minimum, ठीक है। नाइट्रोजन की प्लस फोर, प्लस फाइव, और जब ये लूज गेन कर लेगा तो ये हो जाएगी, लूज कर देगा तो ये हो जाएगी। ऑक्सीजन की जब दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो ये, गेन करेगा तो ये। क्लियर है? फ्लोरीन, फ्लोरीन से तो कोई इलेक्ट्रॉन निकाल ही नहीं सकता, फ्लोरीन तो दुनिया का सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो उस पर हमेशा ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, मतलब उससे कोई इलेक्ट्रॉन खींच नहीं सकता, तो उसकी जो मैक्सिमम होगी वो होगी जीरो और मिनिमम एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है ना वो तो। सेम फॉर फॉस्फोरस प्लस फाइव, उसकी उससे इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं लेकिन वो मतलब वो लूज कर सकता है, और गेन कितने कर सकता है, तीन। सल्फर ऐसे ही लूज कितने कर सकता है, सिक्स, और लूज कित, गेन कितने कर सकता है, क्लोरीन लूज कितने कर सकता है, सेवन, और गेन कितने कर सकता है, एक। कोबाल्ट ऐसे ही, ठीक है। तो ये इनकी सबकी ऑक्सीडेशन स्टेट, जैसे कि अभी बताया था मैग्नीशियम की ये है, ठीक है, एफई की ये होती है, ठीक है, मिनिमम ये होती है। ओस्मियम, ओस्मियम और रूमियम जो है, देखो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई दुनिया में मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो सकती है मैक्सिमम, तो वो होती है प्लस एट, क्योंकि ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आप डोनेट कर सकते हो, आठ ही डोनेट कर सकते हो। तो दो ही ऐसे एलिमेंट है जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट को ऑकर करते हैं, वो है ओस्मियम ओएस या फिर दूसरा है रूमियम आर यू, ठीक है, वो आपको आगे दिख जाएगा इसके अंदर। क्लियर है? तो इसको नोट कर लीजिएगा बेटा ध्यान से। क्लियर है? बिल्कुल। चलिए आगे देखते हैं। देखिए Some important oxidizing agent, some important oxidizing agent which are at the highest oxidation state. पहला है आपका ये K M N O four लिखा है, दूसरा K two C R two O seven, तीसरा है S C L O four, फिर है आपका H two S O four, फिर है आपका एच एन ओ थ्री। तो हम यहाँ पे सबके ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं। सेंट्रल एलिमेंट यहाँ पे है आपका सी आर, यहाँ पे सी एल, यहाँ पे सल्फर, यहाँ पे ऑक्सी, नाइट्रोजन। तो यहाँ निकालते हैं one into two plus two x, two x, two x, two x बेटा सी आर टू है ना, फिर minus two into seven is equal to zero. मतलब यहाँ पे अगर आप इंप्लाइज डाल के लिखेंगे तो जो x की वैल्यू है वो आ जाएगी प्लस की सिक्स, मतलब जो सी आर है, सी आर मतलब जो सी आर है यहाँ पे वो सी आर प्लस सिक्स की ऑक्सीडेशन स्टेट में है। क्लियर है? यहाँ पे सी एल को देखिए बेटा, one plus x plus minus two into four is equal to zero. तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या होगी बेटा, प्लस की सेवन आ गई, मतलब सी एल जो है, सी एल, ये सी एल है, ठीक है ना, सी एल जो है वो प्लस सेवन में पाया जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। एच टू एस ओ फोर में निकालेंगे तो one into two plus x plus minus two into four is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स आ गई। क्या आ गई? सल्फर में सल, एच टू एस ओ फोर में सल्फर प्लस सिक्स पे पाया जाता है, और सल्फर मैक्सिमम जो इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है वो छह इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है। गेन तो वो दो कर सकता है, क्योंकि दो दो गेन करके वो एस टू बन जाएगा नेगेटिव का, और उसके आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन जाएंगे, ठीक है, वो भी थर्ड ऑर्बिट में। यहां पे निकालेंगे इसके लिए, निकालते देखिए, तो one plus x plus minus two into three, तो एक्स की वैल्यू आ गई यहाँ पे और is equal to में जीरो होगा, ठीक है ना, यहाँ पे हो जाएगी प्लस फाइव, मतलब नाइट्रोजन यहाँ पे है आपका प्लस फाइव पे। क्लियर है? तो देखिए क्या लिखा हुआ है, they all are strong oxidizing because they are at their highest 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 maximum oxidation state पे है। क्लियर है? तो वो क्या कहलाएंगे आपके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। <coughs> दूसरा देखिए ध्यान से, some important reducing agent which are at their lowest, बिल्कुल लोएस्ट, लोएस्ट, ठीक है, सबसे कम ऑक्सीडेशन स्टेट पे पाए जाएंगे, मतलब नेगेटिव कह सकते हो आप, ठीक है, नॉन मेटल की टर्म्स पे, ठीक है। अच्छा देखिए <clears throat> यह है आपका एन एच थ्री, यहां काट देता हूं मैं, आपको दिखेगा नहीं, तो एन एच थ्री यहाँ पे, ठीक है, एन एच थ्री पे एन पे निकालते हैं, तो देखिए x प्लस प्लस वन, तो x की वैल्यू कितनी होगी बेटा, एन किस पे आ गया, लोएस्ट है ना, मैक्स, और इसकी हाईएस्ट क्या थी, देखो अभी आपने इससे पहले वाले स्लाइड में देखा नाइट्रोजन प्लस मैक्सिमम उसकी प्लस सेवन, प्लस फाइव है, और लोएस्ट क्या है, तो लोएस्ट वाले क्या होते हैं, जब लोएस्ट होगी तो वो होंगे आर ए और रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है ना, ओके। <clears throat> यहां सल्फर, सल्फर की मैक्सिमम कितनी थी, प्लस सिक्स, देखिए लिखा है ना सल्फर की, ये सल्फर है, सल्फर सल्फर प्लस सिक्स, ठीक है ना। अब मैक्सिमम यहां लोएस्ट निकालते हैं, तो यहां पे सल्फर के निकालेंगे, हाँ माइनस टू, तो one into two plus x is equal to zero, ठीक है। एक्स की वैल्यू होगी माइनस टू, मतलब सल्फर यहां पे माइनस टू में है, क्लियर है। यहां पे S C L, C L की कितनी थी भाई, सी एल की, सी एल की, सी एल की ये रहा प्लस सेवन, ठीक है। यहां देखिए one plus x is equal to zero, x की वैल्यू इज माइनस वन, मतलब सी एल माइनस वन पे है, तो क्या है आर ए, बहुत इजी है, पहचान लेंगे ना बिल्कुल। C H four, C H four, C H four की यहां पे जैसे मैक्सिमम तो आपको पता है प्लस फोर थी, मिनिमम कितनी होगी यहां पे निकाल लेते हैं, x plus one into four is equal to zero, x की वैल्यू कितनी हो गई माइनस फोर, है ना, ठीक है। यहां पे फॉस्फोरस का निकाल लेंगे आप, पी एस थ्री, पी की मैक्सिमम कितनी थी प्लस फाइव, चेक करिएगा स्लाइड, ठीक है, इससे पहले वाली जब नोट कर रखा होगा आप लोगों ने तो, ठीक है। इसकी मिनिमम कितनी होगी बेटा, यहां निकाल लेते हैं, x plus one into three is equal to zero, three है, एक्स की वैल्यू इज माइनस थ्री, clear है। तो आप ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। अब पंगा कहां पे आएगा कि भाई कुछ एलिमेंट्स ऐसे होंगे जो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की प्रॉपर्टी शो करेंगे, ठीक है। मतलब कहने का है वो ना हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होंगे ना वो लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होंगे उस कंपाउंड के रेस्पेक्ट में। तो वो क्या शो करेगा आपकी, वो क्या शो करेगा, वो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की प्रॉपर्टी शो करेगा। अगर maximum high maximum oxidation state होगी तो वो क्या होगा, ओए, और लोएस्ट होगी तो, अगर एक ऐसा कंपाउंड है उसके अंदर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट ना हाईएस्ट है ना लोएस्ट है, तो क्या होगा, वो, वो दोनों प्रॉपर्टी शो करेगा, आरए और ओए की, ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की प्रॉपर्टी शो करेगा। उसके एग्जांपल्स आपको दिखाते हैं, देखिए नोट कर लीजिएगा बेटा, क्लियर है, ठीक है। आगे देखिए, ये देखिए, ये देखिए, some important compound which shows OA और आरए, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की प्रॉपर्टी शो करेगा। जैसे सल्फर, सल्फर के रेस्पेक्ट में यहां पे एसओ, SO2 है, तो सल्फर की मैक्सिमम कितनी थी बेटा और मिनिमम कितनी थी, माइनस टू ये थी ना। अब यहां निकालते हैं सल्फर को, सल्फर की x plus minus two into two is equal to zero, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, x is equal to plus four. बोलो हाँ या ना, सल्फर आ गया प्लस फोर में, तो ये ना लोएस्ट है ना हाईएस्ट है, तो ये क्या शो करेगा, ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की प्रॉपर्टी शो करेगा। यहां देखो इसके अंदर नाइट्रोजन निकाल देते हैं, नाइट्रोजन की मैक्सिमम कितनी थी बेटा, प्लस फाइव, और मिनिमम कितनी थी, एन पे माइनस तीन, निकाला अभी आपने, पढ़ा आप लोगों ने। यहां देखते हैं one plus x plus minus two into two is equal to zero, तो ये हो जाएगा एक्स की पावर, एक्स की वैल्यू प्लस थ्री, ठीक है। देखो बीच में ना हाईएस्ट है ना लोएस्ट है, तो ये आर ए ओ ए दोनों है। यहां देखो <coughs> इसमें सी एल निकालते हैं, सी एल की मैक्सिमम थी प्लस सेवन और मिनिमम थी माइनस वन, ठीक है, परफेक्ट ना।
यहां निकालते हैं one plus x plus minus two into two is equal to zero, x की वैल्यू आ गई प्लस की थ्री, देखो ना लोएस्ट है ना हाईएस्ट है, परफेक्ट है ना। आगे देखो एम एन, एम एन की मैक्सिमम प्लस सेवन होती है और मिनिमम जीरो होती है। क्या होती है? जीरो, क्योंकि मेटल है वो गेन इलेक्ट्रॉन नहीं करेगा, मेटल नेगेटिव चार्ज में तो कभी नहीं आता बेटा, है ना, वो हमेशा जीरो पे रहेगा अगर रहेगा तो मिनिमम पे, लेकिन मैक्सिमम वो कितने लूज कर सकता है, वो सात इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है। क्लियर है? ओके, यहां निकालते हैं इसके लिए x plus minus two into two is equal to zero, x की वैल्यू is plus four, देखो लाई कर रहा है इसके बीच, बीच में, तो एम एन यहां पे प्लस फोर में, तो ये आपके कंपाउंड जो है वो
ऑक्सीडाइज
ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग है। क्लियर है? ठीक है ना। अब देखिए सुपर ट्रिक देखिए बेटा पहचानने की, सुपर ट्रिक जो आपने बिल्कुल पढ़ रखी है यहाँ पे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, कंपाउंड की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट आपको पता होनी चाहिए लेकिन, ठीक है। और जनरली क्या क्या होती है, ये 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 होती है, ठीक है, जनरली, ठीक है। और रिड्यूसिंग एजेंट की क्या होगी, ये होती है, ठीक है। इसको काट दीजिएगा, इसको काट दीजिएगा, ठीक है, ये और जीरो लिख दीजिएगा, जीरो, ठीक है, minus three minus two minus one zero. और ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट क्या होंगे बेटा, जिनकी जनरली क्या होगी, इसको भी काट दीजिएगा, जो बीच में बिल्कुल पाई जाएंगी, इनकी और इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट के बीच में पाई जाएगी, ठीक है ना। आप बिल्कुल इसको याद रखिएगा, आपको समझ जाएगा। जैसे एक और मैं एग्जांपल ले लेता हूं भाई कि <clears throat> सपोज मैंने कह दिया बेटा कि भाई क्रोमियम जो है, क्रोमियम प्लस थ्री पे ऑक्सीडाइजिंग है कि रिड्यूसिंग है, ये दोनों है, क्योंकि क्रोमियम की मैक्सिमम तो सिक्स होती है और ये मेटल है तो मिनिमम कितनी होगी, जीरो होगी, और ये जो लाई कर रहा है ये क्या है, बीच में, तो ये OA भी है एंड RA भी है, और ये क्या है RA और ये क्या है OA। Easy है ना, किसी भी कंपाउंड को आप इजीली पहचान लेंगे भाई कौन कौन सा फलाना फलाना कंपाउंड is OA या फिर RA। Perfect है, इजीली। एक और देता हूं बेटा, देखिए सपोज मैं कहता हूं कि भाई मेरे पास है Cl three negative, one negative है, वन, ठीक है, Cl O three negative, तो यहाँ पे Cl का बताना है, तो Cl पहले देख लो, Cl plus और Cl minus one, maximum minimum, हम इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे निकालते हैं ये minus two three is equal to minus one, x की वैल्यू आ गई प्लस फाइव, बताओ ओ ए आर ए दोनों है, समझ आ गया, क्लियर है। तो ये आपके ओ ए आर ए पहचानने के बहुत इजीली तरीके हैं। क्लियर बेटा, ध्यान से इसको प्यार से नोट कर लीजिएगा, आप कभी भी neet का कोई भी क्वेश्चन आएगा आप सॉल्व कर देंगे, फलाना फलाना इज आर ए, दूसरा वाला इज ओ ए। क्लियर है। आगे देखिए बेटा, ये कुछ कंपाउंड है आपको इसमें पहचानने हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के होमवर्क है बेटा, आप लोग मुझे करके बताएंगे। क्लियर है बेटा, क्लियर। इसके अंदर बता देता हूं कौन कौन से एलिमेंट के आपके करने हैं। जैसे इसके अंदर फॉस्फोरस का है, इसके अंदर इसका सल्फर, इसमें ओ, इसमें B R, nitrogen, M N, C R, ठीक है बेटा। सल्फर, I sulphur M N C R. Clear है? क्लियर बेटा? तो ये आपके कुछ कंपाउंड्स हैं जिसकी आप oxidation state, sorry R A O A या फिर आर ए ओ ए दोनों है वो प्रॉपर्टी शो करा, आप इजीली बता सकते हैं, ठीक है ना बेटा। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर बेटा। आज मैं आप लोगों को redox reaction के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं जिसका नाम है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। साथ साथ में आपको इसी के अंदर स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी पढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि बस हल्का सा डिफरेंस होता है दोनों के अंदर। क्लियर बेटा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या फिर आप कह सकते हैं इसको पोटेंशियल डिफरेंस कह सकते हैं, या फिर आप इसको कह सकते हैं ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, तीन नाम है इसके जनरली, ठीक है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या फिर आप बोल सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, जो आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, पक्का पढ़ा होगा ना, जिसकी यूनिट थी वोल्ट, है ना, या फिर इसको आप बोल सकते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी। क्लियर है? तो सबसे पहले आप समझिए कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता क्या है। <coughs> ये सपोज आपके पास एक दीवार घड़ी होती है, उसके अंदर जो बैटरी लगाते हैं वो एक बैटरी है मान लेते हैं, ठीक है। उसका एक पोर्शन होता है पॉजिटिव, एक पोर्शन होता है नेगेटिव, सबको पता है, ठीक है। पॉजिटिव वाले का पोटेंशियल कुछ और होता है, नेगेटिव वाले का पोटेंशियल कुछ और होता है। इन्हीं दोनों पोटेंशियल के बीच में, पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस होता है उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, या फिर उसी को बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब इन दोनों में एक साइड जो होगी वो एनोड होगी, दूसरी होगी कैथोड, ठीक है। तो कैथोड और एनोड के बीच में जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का डिफरेंस होता है उसे ही हम बोलते हैं क्या? Electrode potential. दूसरी इसकी स्टेटमेंट, पहली तो आप समझ गए, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट <coughs> आप लोगों ने सुना होगा बेटा, आयोनाइजेशन एनर्जी पक्का आप लोगों ने सुनी होगी, और स्टेटमेंट आप लोगों को सबको पता होगी, the minimum amount of energy required to eject an electron from any metal या फिर element in its isolated gaseous state, ठीक है। आइसोलेटेड गैसियस स्टेट से आपका इलेक्ट्रॉन निकलेगा और उस एलिमेंट के रिस्पेक्ट में आउटर मोस्ट शेल से, वैलेंस शेल से इलेक्ट्रॉन निकलता है। क्लियर है? ओके। बस आपको इसके अंदर चेंज क्या करना है, एनर्जी की जगह आपको डाल देना है क्या? पोटेंशियल। क्या डालना है? Potential. The minimum potential required to eject an electron from any electrode, किसी भी इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो बाहर से हम पोटेंशियल अप्लाई करते हैं उसी को बोलते हैं हम क्या? Electrode potential. जैसे सपोज कहता हूं कि ये मेरे पास आयरन है, ठीक है, आयरन है, आयरन है, आयरन एक मेटल है, मेटल की प्रॉपर्टी क्या होती है? इलेक्ट्रॉन लूज करने की। अब मैं बाहर से एक पोटेंशियल दूंगा इसके इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए और मैं निकाल लूंगा, ठीक है, ठीक है। अब ध्यान सुनिएगा, पहला मेटल था, ठीक है, पोटेंशियल अप्लाई किया मैंने। अब ये दूसरा मेरे पास एक नॉन मेटल है। अब नॉन मेटल की प्रॉपर्टी क्या है? इलेक्ट्रॉन लूज करने की तो होती नहीं है, गेन करने की होती है। अब मैं बाहर से पोटेंशियल अप्लाई करूंगा इससे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, तो बताओ नॉन मेटल पे ज्यादा पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा कि मेटल पे? नॉन मेटल पे, क्योंकि नॉन मेटल अपनी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट काम करेगा, ठीक है। तो नॉन मेटल्स का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमेशा क्या होता है? ज्यादा होता है। ज्यादा मतलब कह लो पॉजिटिव होता है। और मेटल्स का जनरली क्या होता है? नेगेटिव होता है। लेकिन एक कंडीशन है कि मेटल्स का भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पॉजिटिव हो सकता है। कब? जब वो अपनी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में हो। जैसे मैं आपको और समझाता हूं, <clears throat> सपोज कहता हूं कि ये मेरे पास मैग्नीशियम है। मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? Two comma eight comma two, two होते हैं, two comma eight comma two, सही है, ओके। अब मैं यहां से बाहर से एक पोटेंशियल अप्लाई कर रहा हूं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इससे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, और मैं इजिली निकाल लूंगा क्योंकि इसका आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है और ये मेटल है, ठीक है। तो मैंने निकाल लिया। अब दूसरी कंडीशन समझिए, पहले Mg था, बस Mg, ठीक है। अब दूसरा जो है Mg2+ है। अब Mg2+ की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए, टू कॉमा एट, ठीक है। आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? आठ, जो कि एक ऑक्टेट पूरा कर रखा है उसने और नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन पे है। अब मैं Mg2+ पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लगाता हूं, तो क्या मुझे Mg से ज्यादा लगाना पड़ेगा या कम लगाना पड़ेगा? ज्यादा लगाना पड़ेगा, क्योंकि अब मैं जो इलेक्ट्रॉन निकालने की कोशिश कर रहा हूं वो स्टेबल स्टेट से निकाल रहा हूं, स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट से निकालने की कोशिश कर रहा हूं। तो मेटल्स की भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पॉजिटिव होता है या ज्यादा होता है, लेकिन किस कंडीशन में? जब वो स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं। इसको याद रखिएगा। क्लियर है बेटा? बिल्कुल क्लियर। अच्छा, पॉजिटिव जनरली किसका होता है? जनरली वर्ड यूज कर रहा हूं, पॉजिटिव होता है जनरली नॉन मेटल्स का, या फिर उन मेटल्स का जो अपनी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में है। और नेगेटिव किनका होता है? जिनका, सॉरी, हाँ, नेगेटिव किसका होता है? जो आपके मेटल्स होते हैं, ठीक है। अब पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में क्या गया? जीरो। जीरो किसका होता है? हाइड्रोजन का। किसका होता है? हाइड्रोजन का। तो इस वर्ड को याद रखिएगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मेटल का, सॉरी, हाइड्रोजन का क्या होता है? जीरो होता है, ठीक है। तो ये टॉपिक है, आप लोगों को बहुत सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। आप देखिए आगे बेटा, ध्यान से बस देखते रहिए। देखिए <clears throat> ये है आपके पास इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, जिसको हम ई सेल कहते हैं। दूसरा है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को ई सेल और ऊपर ये नॉट, यहां नॉट होता है, ठीक है ना, ये वाला नॉट नहीं होगा। क्लियर है? उस ई सेल नॉट, दोनों में डिफरेंस ये है। तो अभी पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं <clears throat> इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की, जिसको हम ई सेल कहते हैं। Difference in the potential between electrodes, मतलब एनोड और cathode, anode cathode in the cell या बैटरी, किसी भी सेल या बैटरी के अंदर है ना, उसे क्या बोलते हैं? Electrode potential. दूसरी statement, it states that the minimum potential required to eject an electron from uh, electrode from an आएगा बेसिकली, अगर इंग्लिश हमारी बहुत अच्छी है तो फ्रॉम एन इलेक्ट्रोड, क्लियर है, कॉल्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है। ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की दो स्टेटमेंट है, दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हो। और जैसे कि आपको पता है इसका दो नाम है, एक होता है, तीन नाम होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, दूसरा ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, तीसरा होता है पोटेंशियल डिफरेंस। तीनों की यूनिट इज वोल्टेज, वोल्ट है ना। अब इलेक्ट्रोड और स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में क्या डिफरेंस है? जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है वो किसी भी टेम्परेचर प्रेशर पे चलता है, किसी भी टेम्परेचर प्रेशर पे, कोई डिफाइन नहीं है। दस प्रेशर, ये सपोज एक, ये सपोज मेरे पास एक इलेक्ट्रोड है एमजी की, मैग्नीशियम की है, और यहां पे टेम्परेचर है सौ डिग्री, कितना है?
100 डिग्री, और इस पे जो प्रेशर एक्ट कर रहा है 50 बार कर रहा है, 50 बार प्रेशर एक्ट कर रहा है, तो इस टाइम जो निकलेगा वो आपका निकलेगा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। लेकिन अगर मैं कह दूं ये एक इलेक्ट्रोड है, ठीक है, कोई सी भी रैंडम इलेक्ट्रोड है, मैग्नीशियम, कैल्शियम, किसी भी मेटल की इलेक्ट्रोड है, ठीक है। अच्छा, और इस टाइम इस जगह के टेम्परेचर है 25 डिग्री और यहां पे जो प्रेशर एक्ट कर रहा है क्या है, 1 बार, तो हम कह सकते हैं कि ये जो चल रहा है वो स्टैंडर्ड पे है। किस पे है? स्टैंडर्ड। तो सेम स्टेटमेंट, बस आपको इस, इस इलेक्ट्रोड की टेम्परेचर और प्रेशर को क्या रखना है, मेंटेन रखना है, और वो कितना रखना है देख लीजिए। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की statement, difference in the potential potential between electrodes in the cell या बैटरी एट 298 टेम्परेचर होना चाहिए और प्रेशर कितना होना चाहिए, 1 बार। कॉल्ड, कॉल्ड यहां पे आ जाएगा स्टैंडर्ड, यहां पे स्टैंडर्ड जाएगा, क्लियर ना, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। फिर दूसरी statement, it states that minimum potential required to eject an electron from electrode at called standard, standard भी आएगा बेटा, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। क्लियर है बेटा, क्लियर, ओके। देखिए अब आगे ध्यान से, ये आपके पास एक टेबल है, एनसीईआरटी के अंदर भी आपको ऐसी टेबल मिल जाएगी बेटा, आपको कोई भी परेशानी होगी नहीं एज सच। देखिए ये एनसीईआरटी के अंदर भी आपको एनसीईआरटी के अंदर भी टेबल मिल जाएगी, ठीक है, रेडॉक्स के अंदर मिल जाएगी। और ये, ये टेबल आपको ट्वेल्थ में भी काम देगी, रेडॉक्स रिएक्शन के अंदर इलेवेंथ क्लास में काम देगी, और ट्वेल्थ के अंदर ये आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर उसके अंदर मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे ना ये वाली चीज, तो ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन पे आइए, ठीक है, हाइड्रोजन से H2 बन रहा है और इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना है, और इससे नीचे चेक करेंगे तो ये सारा नेगेटिव दिख रहा होगा, इससे ऊपर देखेंगे तो सारा पॉजिटिव होगा। नेगेटिव किसका होगा? मेटल्स का, क्योंकि मेटल जनरली इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं। तो देखिए सारे मेटल है, P B, S N, nickel, F E, C R, zinc, H two O का वो इलेक्ट्रोलिसिस है, aluminium, magnesium, sodium, calcium, potassium, lithium, ठीक है। अब ऊपर चेक करिए, ऊपर आपको मेटल भी मिलेंगे, नॉन मेटल भी। नॉन मेटल तो मिलेंगे ही क्योंकि वो ज्यादा, वो इलेक्ट्रॉन जनरली लूज करते नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं। अगर उनसे इलेक्ट्रॉन निकालना है तो हमें ज्यादा पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ता है, इसलिए वो पॉजिटिव होंगे ज्यादा। देखिए मेटल का ही पॉजिटिव होता है कब, वो जब अपनी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं। तो यहाँ देखिए, <clears throat> अच्छा सबसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिससे इलेक्ट्रॉन निकाला ही नहीं जा सकता? हाँ, फ्लोरीन, फ्लोरीन, फ्लोरीन से तो इलेक्ट्रॉन निकल ही नहीं सकता क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सब ज्यादा है, या फिर निकलेगा तो भी वो सबसे ज्यादा पोटेंशियल अप्लाई करने पे कितना, 2.8587। क्लियर है, क्लियर है। तो यहां पे आपको मेटल भी मिलेगा और नॉन मेटल भी, और मेटल मिलेंगे तो कौन सी स्टेट में, स्टेबल, किसी भी मतलब कॉन्फ़िगरेशन होगी कोई ना कोई। जैसे सपोज कहते हैं <coughs> C R, C R plus six में है सी आर, ठीक है, सी आर प्लस सिक्स की कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, आर्गन Four S zero three D zero. तो इसके ऊपर तो इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो क्या कॉन्फ़िगरेशन है इसकी? आर्गन ही है, और आर्गन एक तरह का क्या है? नोबल गैस है। तो इस पे जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हाई होगा कि लो होगा? हाई होगा, हाई होगा। क्या होगा? हाई होगा। हाई मतलब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होगा? पॉजिटिव होगा। क्लियर है? तो ये आपका पूरा का पूरा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का पंगा है। क्लियर है बेटा? क्लियर? कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर।